हेलो दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्यूटर से संबंधित थ्योरी देखने वाले हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग एक एक या दो दो चैप्टर करके एक वीडियो में कंबाइन करके देखेंगे, ठीक है। यदि आपको एक बार में समझ ना आए तो इस वीडियो को दो बार तीन बार ऐसे करके प्ले कर करके देखें और उसको याद करते चलें, ठीक है, क्योंकि जो क्वेश्चन आ रहे हैं एग्जाम में वो इसी में से लगभग मिलते जुलते आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगला है इनपुट और आउटपुट DEVICE, ठीक है। तो अब COMPUTER DEVICE क्या है? वे समस्त युक्तियां जो कंप्यूटर के साथ प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े होते हैं वो क्या है? कंप्यूटर DEVICE हैं, ठीक है, जिसका उपयोग कंप्यूटर में डाटा को इनपुट करने व आउटपुट कार्य को संपन्न करने में आता है, इसे कंप्यूटर युक्तियां कहा जाता है, ठीक है। क्या है ये? जो कंप्यूटर के साथ जुड़े होते हैं और जिसका उपयोग जो है कंप्यूटर में डाटा को इनपुट करने व आउटपुट कार्य को संपन्न करने में काम आता है, इसे क्या बोलते हैं? कंप्यूटर युक्तियां या फिर डिवाइसेस कहते हैं, ठीक है। इसका वर्गीकरण दो तरह से किया जाता है, उपयोग के आधार पर इनपुट DEVICE और आउटपुट DEVICE, और ठीक है, और जुड़ने के आधार पर पेरिफेरल युक्तियां और नॉन पेरिफेरल युक्तियां, ठीक है। तो उपयोग के आधार पर पहले देखते हैं इनपुट DEVICE। इनपुट DEVICE मतलब वे सभी डिवाइसेस जिनके द्वारा कंप्यूटर में इनपुट देने का कार्य किया जाता है, डाटा में प्रविष्टि करने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है, जैसे माउस, कीबोर्ड, स्कैनर इत्यादि, ये सब क्या है? Input DEVICE। अब आउटपुट DEVICE वे सभी डिवाइसेस जिनके द्वारा कंप्यूटर के आउटपुट प्राप्त किया जाता है, कंप्यूटर से आउटपुट प्राप्त किया जाता है और कंप्यूटर से डाटा निर्गत करने के लिए जिन डिवाइस का उपयोग होता है वे आउटपुट DEVICE हैं, जैसे कि मॉनिटर, प्रिंटर इत्यादि, ठीक है। अब जुड़ने के आधार पर पेरिफेरल युक्तियाँ वे सभी डिवाइसेस जो कंप्यूटर में बाह्य रूप से जुड़े होते हैं, ठीक है, एक्सटर्नली जुड़े होते हैं, जिन्हें आवश्यकता पड़ने पर कंप्यूटर से अलग किया जा सकता है, जैसे कि मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, प्रिंटर, ये सब, ठीक है। ये सब क्या है? नॉन, ये क्या है? पेरिफेरल युक्तियाँ। और नॉन पेरिफेरल युक्तियाँ वे सभी कंप्यूटर डिवाइसेस जो कंप्यूटर में आंतरिक, इंटरनली क्या होता है, आंतरिक रूप से जुड़े होते हैं, यह डिवाइस सिस्टम कैबिनेट के अंदर होते हैं, ठीक है। अब सिस्टम कैबिनेट क्या होता है वो हम लोग देख चुके हैं, ठीक है, या मदरबोर्ड में उपस्थित होते हैं, जैसे कि RAM, hard disk, sound card, video card etcetera, ठीक है। पेरिफेरल या परिधि का तात्पर्य कंप्यूटर से जोड़ा गया डिवाइस है, ठीक है। पेरिफेरल से मतलब क्या है? परिधि, उसका जो कंप्यूटर से जोड़ा गया डिवाइस है उसको क्या बोलते हैं? पेरिफेरल बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है, कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट युक्तियों को एक साथ पेरिफेरल युक्ति कहते हैं। इनपुट और आउटपुट दोनों युक्तियों को, डिवाइसेस को हम लोग एक साथ क्या बोलते हैं? पेरिफेरल युक्तियां कहते हैं, क्योंकि ये सीपीयू के चारों ओर लगा होता है। अब चारों ओर को ही हम लोग क्या बोलते हैं? परिधि, और परिधि को ही क्या बोलते हैं? पेरिफेरल। इसलिए क्या होता है, जो सीपीयू के चारों ओर रहता है इनपुट और आउटपुट डिवाइस, उनको एक साथ पेरिफेरल युक्तियाँ कहते हैं, ठीक है। अब इसमें आता है इनपुट युक्तियाँ, मतलब इनपुट डिवाइसेस। वे समस्त युक्तियाँ या यंत्र या मशीन जिनके द्वारा कंप्यूटर में डाटा, आंकड़ा, सूचना और निर्देश प्रविष्ट किया जाता है, मतलब अंदर दिया जाता है, वे डिवाइस जिनके माध्यम से कंप्यूटर के अंदर डेटा भेजा जाता है उसे इनपुट डिवाइस कहते हैं, ठीक है। कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाले प्रमुख इनपुट डिवाइस का विवरण नीचे दिया गया है। इनपुट युक्तियाँ, डेटा एंट्री इनपुट के लिए क्या है? कीबोर्ड, ठीक है। और स्कैनिंग इनपुट डिवाइस कौन कौन से हैं? Scanner, bar code reader, O M R, O C R, एम आई सी आर, फिर क्यू आर कोड रीडर, ठीक है। और पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस क्या है, माउस है, ट्रैक बॉल है, जॉयस्टिक है, टच पैड है, टच स्क्रीन है, लाइट पेन है। और ऑडियो इनपुट डिवाइस क्या है, माइक्रोफोन, स्पीच रिकॉग्नाइजर, ठीक है। वीडियो इनपुट डिवाइस क्या है, डिजिटल कैमरा, वेब कैमरा, ये सब है, ठीक है। अब इसमें क्या है, पहला कीबोर्ड, तो यह प्राथमिक इनपुट डिवाइस होती है, ठीक है, प्राथमिक इनपुट डिवाइस है। यह खोज परिणामों को ट्रिगर करता है। क्या करता है, खोज परिणाम जो भी रहता है उसको ट्रिगर करता है। अभी आधुनिक समय में जो कीबोर्ड उपयोग में किया जा रहा है वह कीबोर्ड क्वर्टी की क्वर्टी आधारित होता है। इसे क्वर्टी इसलिए कहा जाता है क्योंकि कीबोर्ड के प्रथम छह अल्फ़ाबेट यही होते हैं, ठीक है। क्या होता है, पहला जो छह अल्फ़ाबेट रहता है Q W E R T Y रहता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, क्वर्टी कीबोर्ड कहते हैं। अभी 104 और 108 बटन वाले या कुंजी वाले कीबोर्ड उपयोग किए जा रहे हैं। मतलब कीबोर्ड में कितना 104 या फिर 108 जो कुंजी रहते हैं, मतलब बटन रहते हैं, ऐसे कीबोर्ड उपयोग किए जा रहे हैं। अब कीबोर्ड में टोटल क्या क्या अलग अलग क्या रहता है, की रहता है, ठीक है, जैसे कि फंक्शन की, स्केप की, ये सब। तो अब इनको क्या क्या बोलते हैं, कैसे बोलते हैं, वो सब देख लेते हैं। ये है कीबोर्ड, ठीक है। अब कीबोर्ड में ये लेफ्ट कॉर्नर में जो है ऊपर में लेफ्ट टॉप कॉर्नर में वो स्केप की है, उसके नीचे टैब की, फिर नीचे में कैप्स लॉक की, फिर नीचे शिफ्ट की, फिर नीचे में कंट्रोल की, ऐसा करके ये सबको एक बार आप लोग देख लेंगे। कंप्यूटर में की मतलब कुंजी को उनके उपयोग के आधार पर बांटा गया है। इनमें मुख्यतः निम्नलिखित कीज हैं, ठीक है। तो अल्फा न्यूमेरिक की, इसके अंतर्गत ए से जेड तथा इसके ठीक ऊपर शून्य से नौ तक की संख्याएं आती हैं। साथ ही स्पेशल सिंबल समाहित होते हैं। इनका प्रयोग ऐसा डेटा को टाइप करने के लिए किया जाता है जिनमें अल्फा न्यूमेरिक अक्षरों का प्रयोग होता है, जैसे पता Gandhinagar comma sector eleven comma house number dash एक सौ ग्यारह स्लैश शून्य आठ, ठीक है। और ये ब्रैकेट के अंदर में ये सब क्या है, इसमें ये सब अल्फा न्यूमेरिक की है, ठीक है, जिसमें ए से जेड तक रहेगा और शून्य से नौ तक की संख्याएं इसमें आती है, उसके ऊपर में जो रहते हैं वो। अब फंक्शन की एफ वन से लेकर के एफ ट्वेल्व तक के की को फंक्शन की कहते हैं। ये सभी की कॉमन की होते हैं जिसका विशेष उपयोग है, ठीक है। प्रत्येक फंक्शन की अपने आप में पूरे कमांड की बराबर होते हैं, ठीक है। फंक्शन की का मुख्य उपयोग यूजर का समय बचाना है। अब एम एस विंडो में प्रयुक्त फंक्शन की और उनके कार्य, एम एस विंडो में जो फंक्शन की यूज होते हैं और उनका जो कार्य है वो यहाँ पे दिया हुआ है। एफ वन अगर जो की है उसको हम लोग एम एस विंडो में क्या करते हैं, यदि उसको दबाते हैं एफ वन फंक्शन की को तो क्या खुलेगा, हेल्प मेन्यू ओपन करने के लिए उसको क्या करते हैं, एफ वन की यूज़ करते हैं। और एफ टू को करेंगे तो फाइल और फोल्डर को रीनेम करने के लिए, ठीक है, फाइल और फोल्डर को क्या करने के लिए, रीनेम करने के लिए एफ टू। एफ थ्री क्या है, सर्च बार ओपन करने के लिए, F four address bar open करने के लिए सर्च बार, फिर उसके बाद एफ फोर क्या है, एड्रेस बार ओपन करने के लिए। अब एफ फाइव क्या है, वर्तमान ओपन विंडो को रिफ्रेश करने के लिए, ठीक है, रिफ्रेश करने के लिए क्या करते हैं, एफ फाइव। एफ सिक्स क्या है, कर्सर को एड्रेस बार में ले जाने के लिए, ठीक है, एड्रेस बार में कहीं दूसरी जगह में है उसको एड्रेस बार में ले जाना है तो क्या करना है, एफ सिक्स। एफ सेवन क्या है, एम एस ऑफिस में स्पेलिंग और ग्रामर चेक करने के लिए। तो एम एस ऑफिस में बहुत सारे क्या है उसमें अलग अंदर में अलग अलग एप्लीकेशन है, तो उन सब में ये यूज़ होता है। एफ सेवन क्या, स्पेलिंग और ग्रामर चेक करने के लिए। एफ एट क्या है, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम को सेफ मोड में ऑन करने के लिए, ठीक है, या फिर विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के स्टार्टअप मेनू का प्रयोग करने के लिए, ठीक है।
सेफ मोड में ओपन करने के लिए या फिर उसको स्टार्ट अप मेन्यू का प्रयोग करने के लिए, ठीक है। F eight, F nine M S Word document को रिफ्रेश करने के लिए, एम एस वर्ड जो रहता है उसको रिफ्रेश करने के लिए एफ नाइन और एफ फाइव क्या है, जो ओपन में विंडो होता है खुला हुआ, उसको क्या करने के लिए, रिफ्रेश करने के लिए एफ फाइव, और एम एस वर्ड के डॉक्यूमेंट को रिफ्रेश करने के लिए एफ नाइन। एफ टेन क्या है, मेन्यू बार को हाईलाइट करने के लिए, ठीक है, मेन्यू बार को हाईलाइट करने के लिए F ten. F eleven full screen mode को ओपन या क्लोज करने के लिए, यदि फुल स्क्रीन मोड में है उसको दबाएंगे तो वो बंद हो जाएगा फुल स्क्रीन मोड, और फुल स्क्रीन मोड में नहीं है और उसको दबाएंगे तो फुल स्क्रीन मोड में आ जाएगा। फिर F twelve M S Word में सेव एज विंडो ओपन करने के लिए, ठीक है। अब सेव करते हैं तो सीधा सेव हो जाता है, लेकिन सेव एज करने से उसमें हमको नाम लिखना पड़ता है कि किस नाम से हमको सेव करना है, तो उसके लिए क्या करना है, एफ ट्वेल्व। एफ ट्वेल्व क्यों करते हैं, किसी चीज़ को जैसे कुछ नाम देना है किसी फाइल को, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सेव एस, तो उसके लिए एफ ट्वेल्व जो है एम एस वर्ड में यूज होता है, ठीक है। अब आगे है क्या, कर्सर मूवमेंट की, ठीक है, फंक्शन की बात क्या आता है, कर्सर मूवमेंट की, और फंक्शन की कितने हैं टोटल बारह, ठीक है, एफ वन से लेकर के एफ ट्वेल्व तक। अब कर्सर मूवमेंट की चार कुंजी जिस पर तीर की आकृतियां होती है कर्सर मूवमेंट की कहते हैं। अब कर्सर मूवमेंट की क्या होता है, चार कुंजी रहते हैं, ठीक है, उसमें क्या होता है, मूव करने के लिए कर्सर को उसको यूज करते हैं, जिसे नेविगेशन की या फिर डायरेक्शन की भी कहते हैं, जो कर्सर को आगे पीछे ऊपर नीचे लाने में प्रयोग किया जाता है। इन की का दो सेट कीबोर्ड पर होता है, ठीक है। पहला सेट नंबर पटल, ठीक है, नमपैड की ठीक बाईं, ठीक है, बाएं मतलब लेफ्ट ओर, और दूसरा जो है सेट नंबर पटल पर, दूसरा सेट जो है नंबर पटल पर स्थित होता है, ठीक है। एक तो जो नंबर पटल जो कीबोर्ड है, ठीक है, कीबोर्ड में एकदम राइट कॉर्नर में क्या रहता है, नम पैड रहता है, नंबर पैड, ठीक है। उसके जस्ट लेफ्ट में क्या रहता है, एक तो वहाँ पे नेविगेशन या फिर कर्सर मूवमेंट कीज रहेंगे, और एक तो उस नंबर पैड में ही रहता है, ठीक है। और जो है उसके बाद आता है संख्यात्मक की पटल, न्यूमेरिक कीपैड। कीपैड के दाएं बाएं भाग में शून्य से नौ तथा गणितीय संक्रियाओं को कुंजी आती है, संक्रियाओं की कुंजी आती है, ठीक है। किसमें, कीबोर्ड है, कीबोर्ड में जो है कीबोर्ड के दाएं भाग में एकदम राइट कॉर्नर में क्या हो जाएगा, शून्य से नौ तक गणितीय संक्रियाओं की कुंजी आती है, मतलब शून्य से लेकर के एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ऐसा रहता है उसमें। इनमें विशेष इसमें विशेष बटन नम लॉक बटन होता है, जिसके ऑन होने पर संख्या लिखाता है। यदि उसको हम लोग टाइप करेंगे तो लिखाएगा और नहीं लिख नहीं टाइप करेंगे तो नहीं लिखाएगा, ठीक है। जबकि ऑफ होने पर यह न्यूमेरिक कुंजी की तरह काम नहीं करता है, बल्कि यह कर्सर की मूवमेंट की तरह काम करता है, ठीक है। नंबर पटल का प्रयोग जोड़ घटाव गुणा भाग दशमलव की कुंजी आती है, ठीक है, उसका नंबर पटल का प्रयोग की कुंजी आती है, ठीक है। अब स्पेशल पर्पस की क्या क्या है, इसके अंतर्गत निम्नलिखित की जाती हैं, कौन कौन सा, न्यूम लॉक की, कैप्स लॉक की, शिफ्ट की, टैब की, स्केप की, बैक स्पेस की और डिलीट की। अब इसका अलग अलग यूज़ क्या है, न्यूम लॉक की क्या है, यह की एक टॉगल की की तरह कार्य करता है। इसे ऑन करने के लिए और ऑफ करने के लिए दोनों ही परिस्थिति में किसी दोनों ही परिस्थिति में इसी की को दबाना होता है। जब नम लॉक ऑन होता है तब नंबर पटल के नंबर पटल से संख्याएं अंकित की जा सकती हैं, ठीक है। और ऑफ होने पर यह कर्सर मूवमेंट की तरह कार्य करता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है कैप्स लॉक की। यह एक टॉगल की की तरह कार्य करता है। कैप्स लॉक की का प्रयोग कीबोर्ड में लोअर केस को अपर केस में कन्वर्ट करने के लिए किया जाता है। मतलब जो स्मॉल लेटर में है उसको कैपिटल लेटर में करने के लिए क्या करते हैं, कैप्स लॉक की। अर्थात जब हम कैप्स लॉक की ओपन ओपन करते हैं, ठीक है, ऑन करते हैं, तो अंग्रेजी के कैपिटल अक्षर टाइप होते हैं और ऑफ करने पर क्या होता है, स्मॉल लेटर टाइप होता है, ठीक है। फिर शिफ्ट की, शिफ्ट की का प्रयोग हम कॉम्बिनेशन की की तरह करते हैं। जब हम शिफ्ट के साथ किसी दूसरे बटन को दबाते हैं तो उस बटन के ऊपर छपे हुए कैरेक्टर टाइप होते हैं, ठीक है। जैसे कि कीबोर्ड में एक जगह पे क्या लिखा है, नीचे माइनस लिखा है, ऊपर में डॉट है, ठीक है। तो उसमें जो है शिफ्ट को दबाएंगे और उसके बाद उस बटन को दबाएंगे तो उस बटन के ऊपर में, नीचे में माइनस ऊपर में डॉट है, तो शिफ्ट को दबा करके उस बटन को दबाएंगे तो उसमें जो डॉट है वो आएगा, ठीक है, डेसिमल जो रहेगा वो आएगा। और यदि हम लोग शिफ्ट नहीं दबाते हैं और उस बटन को दबाएंगे तो नीचे में जो रहेगा जैसे माइनस है तो वो आ जाएगा, ठीक है। कैरेक्टर टाइप होते हैं। अगला इसमें आएगा क्या, टैब की। टैब की का प्रयोग कर्सर को एक निश्चित दूरी तक सरकाने के लिए किया जाता है, ठीक है। वर्ड प्रोसेसिंग में पैराग्राफ को इंडेंट करने के लिए किया जाता है, ठीक है। अगर हम एक्सेल शीट पर कार्य कर रहे हैं तब टैब का प्रयोग एक सेल से दूसरे सेल में कर्सर को ले जाने के लिए किया जाता है, ठीक है। अब वर्ड को जब हम लोग क्या कर रहे हैं, वर्ड प्रोसेसिंग में पैराग्राफ को इंडेंट करने के लिए, ठीक है, एम एस वर्ड में, और एम एस एक्सेल शीट जब बना रहे हैं तो उसमें एक टैब से दूसरे टैब, मतलब टैब का प्रयोग क्यों करते हैं, टैब की का एक सेल से दूसरे सेल में जाने के लिए करते हैं, ठीक है, कर्सर को एक सेल से दूसरे सेल में ले जाने के लिए। अब इसके बाद स्केप की, स्केप की का प्रयोग वर्तमान प्रोग्राम के प्रोग्राम से बाहर जाने के लिए किया जाता है। यही कीबोर्ड की सबसे पहली की है जो बाएं तरफ सबसे ऊपर होती है। बैक स्पेस की, बैक स्पेस की का प्रयोग टाइप में किए गलती को सुधारने के लिए किया जाता है, ठीक है। टाइप में किए गए गलती को सुधारने के लिए किया जाता है या कर्सर के ठीक बाएं ओर की अक्षर को, मतलब लेफ्ट, लेफ्ट साइड के अक्षर को मिटाने के लिए किया जाता है। अब डिलीट की, डिलीट की का प्रयोग किसी सिलेक्टेड आइटम को मिटाने के लिए किया जाता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है मॉडिफायर की। तो मॉडिफायर की में क्या क्या जाएगा, कंप्यूटर के इनपुट डाटा, टेक्स्ट इत्यादि को मॉडिफाई करने के लिए होता है इसका उपयोग, ठीक है। मॉडिफायर की इसमें क्या कहता है, शिफ्ट कंट्रोल अल्ट जो है ये तीनों मॉडिफायर की के साथ किसी बटन को दबाने पर वह उस बटन की परिभाषा को बदल देता है, ठीक है। जैसे शिफ्ट कंट्रोल और अल्ट ये हैं तीनों क्या मॉडिफायर की। इनके साथ यदि किसी बटन को दबाने पर वह उस बटन की परिभाषा को बदल देते हैं। जैसे इस कम, यह कंप्यूटर के कीबोर्ड में दो के सेट में रहते हैं, ठीक है। दो की को जोड़ने का भी कार्य करते हैं, सॉरी ये जो है कंप्यूटर में कीबोर्ड के दो की को दो सेट में होते हैं वो भी है, और इसमें दो की को जोड़ने का भी कार्य करते हैं, ठीक है। जैसे शिफ्ट को दबाने के बाद अगर हम लोग किसी और को दबा रहे हैं तो ये दोनों की को जोड़ रहा है, ठीक है। और ये जो है दो सेट में रहते हैं, दो शिफ्ट का बटन रहेगा, दो कंट्रोल का, दो अल्ट का बटन रहेगा, ठीक है। अब टॉगल की, टॉगल की ऐसा है कि यदि हम लोग किसी चीज़ को ऑन करना है तो भी उसी बटन को दबाना है, या किसी को ऑफ करना है तो भी उसी बटन को दबाना है। जैसे कैप्स लॉक को ऑन करना है तो उसी दबन, उसी बटन को दबाएंगे, और कैप्स लॉक को बंद करना है तो भी उसी को। तो इसमें क्या क्या है, कैप्स लॉक की ऐसा कितने बटन है, टॉगल की कितने हैं, तीन। कौन कौन सा, कैप्स लॉक की, स्क्रॉल की और कौन सा, नम की, मतलब नंबर लॉक की, ठीक है। तो कैप्स लॉक की, स्क्रॉल लॉक की और क्या है, नम लॉक की, ये तीनों क्या है, टॉगल की हैं। मॉडिफायर की शिफ्ट, अल्ट और क्या है, कंट्रोल, ठीक है। शिफ्ट, अल्ट और कंट्रोल, ये भी दो दो के सेट में रहते हैं, ठीक है। अब उसके बाद आता है क्या, note. Control alt plus delete, ये तीनों को बटन को एक साथ दबाने पर कंप्यूटर में चल रहे प्रोग्राम बंद हो जाते हैं, ठीक है, और कंप्यूटर शुरू वाली अवस्था में पहुंच जाते हैं। इसका प्रयोग मुख्यतः कंप्यूटर के हैंग होने की स्थिति में करते हैं। टास्क मैनेजर विंडो ओपन करने के लिए इस शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। की की संख्या कितनी है, 104 होती है, ठीक है। और आजकल क्वर्टी कीबोर्ड का प्रचलन सर्वाधिक हो रहा है। अब उसके बाद आता है ऑन स्क्रीन कीबोर्ड। यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जो कंप्यूटर के स्क्रीन पर, कंप्यूटर जो है उसके स्क्रीन पर बोर्ड की छवि के रूप में दिखाई देता है। ऑन स्क्रीन कीबोर्ड का प्रयोग माउस या टच पैड की सहायता से किया जाता है। या तो माउस से हम लोग उसमें बटन को ऐसे करके सेलेक्ट कर करके उसको दबाएंगे, या फिर हाथ से भी टच स्क्रीन रहेगा तो हाथ से भी ऐसे करके टच पैड की सहायता से, हाथ से मतलब ऐसा उसको स्क्रीन नहीं, टच स्क्रीन नहीं, टच पैड जैसे कल, कल लैपटॉप में रहता है टच पैड, ठीक है। जैसे कर्सर को इधर उधर करने के लिए टच पैड रहता है तो उस टच पैड की सहायता से किया जाता है, ठीक है। आजकल उपयोग में आने वाले स्मार्टफोन और टैबलेट में ऑन स्क्रीन कीबोर्ड का प्रयोग डाटा प्रविष्टि करने के लिए किया जाता है, ठीक है। अब उसके बाद वर्चुअल कीबोर्ड, यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जो एक हार्डवेयर पर इंस्टॉल किया जाता है। हार्डवेयर पर इंस्टॉल किया जाता है। हार्डवेयर समतल सतह पर किरणों के माध्यम से कीबोर्ड की छवि बनाता है। किस पे किया जाता है, हार्डवेयर पर इंस्टॉल किया जाता है, और वो जो हार्डवेयर है वो समतल सतह पर किरणों के माध्यम से कीबोर्ड की छवि बनाता है, जिसका प्रयोग हम कीबोर्ड की तरह कर सकते हैं, ठीक है। मैकेनिकल कीबोर्ड न होने के कारण इनमें टूट फूट की संभावना कम होती है। चित्र में आप देख सकते हैं कि हार्डवेयर समतल सतह पर कीबोर्ड को प्रोजेक्ट कर रहा है, ये वाला, ठीक है। ये जो है ये वाला, ये, ये क्या है, समतल सतह पर कीबोर्ड को प्रोजेक्ट कर रहा है क्या, हार्डवेयर, ठीक है। अब इसमें अगला आ जाएगा, आधुनिक समय में प्रयोग होने वाले कुछ कीबोर्ड निम्न प्रकार से हैं, ठीक है। यह है अगला। तो क्या है पहला, फ्लेक्सिबल कीबोर्ड। यह सिलिकॉन के बने कीपैड होते हैं, ठीक है। किससे बना होता है, सिलिकॉन से बना होता है, ये फ्लेक्सिबल रहता है। दूसरा है एर्गोनॉमिक कीबोर्ड, ये क्या है, ये जो दिख रहा है, ठीक है, इस टाइप से रहता है। उसके बाद क्या आता है, हैंड हेल्ड कीबोर्ड, ये फोटो में दिखाया गया है वर्टिकल कीबोर्ड, इस टाइप से रहता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है माउस। माउस एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। माउस एक पॉइंटिंग युक्ति है जिसका उपयोग डाटा को पॉइंटिंग करने के लिए किया जाता है। अब माउस का आविष्कार उन्नीस सौ चौंसठ में किसने किया था? देखे थे हम लोग डगलस सी एंजलबर्ट, ठीक है। डगलस सी एंजलबर्ट ने इसका क्या किया था? आविष्कार किया था उन्नीस सौ चौंसठ में। माउस का प्रमुख उपयोग कर्सर या पॉइंटर को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग प्रमुखतः विकल्प चुनने में किया जाता है, विकल्प को चुनने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग प्रोग्राम को क्रियान्वित करने के लिए भी किया जाता है, ठीक है। माउस से ही सेलेक्ट करते हैं किसी प्रोग्राम को तो क्रियान्वित करने के लिए किया जाता है, ठीक है। माउस निम्न प्रकार के होते हैं, ठीक है। क्या क्या? बेतार माउस, मैकेनिकल माउस और ऑप्टिकल माउस। तो बेतार माउस में क्या होता है? वायरलेस माउस में ब्लूटूथ और वाईफाई तकनीक का प्रयोग माउस को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है, ठीक है। किसका? ब्लूटूथ का और वाईफाई तकनीक का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और मैकेनिकल माउस में, मैकेनिकल माउस में रबर बॉल का उपयोग कर्सर को मूव करने के लिए किया जाता है, ठीक है। इसमें क्या रहता है? एक रबर बॉल रहता है, ठीक है, आगे दिखेगा। उसमें क्या होता है, उसको कर्सर को मूव करने के लिए उसका उपयोग किया जाता है। ऑप्टिकल माउस क्या होता है? ऑप्टिकल माउस में एलईडी लाइट का प्रयोग किया जाता है, जो ऐसे पकड़ते पकड़े रहता है माउस, नीचे में लाइट जलते रहता है, तो क्या है, ऑप्टिकल लाइट रहता है उसमें, ठीक, एलईडी लाइट रहता है, ठीक है। तो ये क्या है, ऑप्टिकल माउस है। वो एलईडी लाइट के थ्रू से क्या होता है, कर्सर जो है आगे पीछे होता है, ठीक है। अब इसमें जो है मैकेनिकल माउस आगे दिखेगा, ठीक है। तो माउस के कार्य क्या क्या करता है, वो क्लिक करता है, डबल क्लिक कर सकता है, राइट क्लिक से भी उसका कुछ कार्य हो सकता है, फिर ड्रग ड्रैग एंड ड्रॉप, मतलब एक जगह से उठा करके दूसरी जगह ले जाता है, पॉइंट और सेलेक्ट करना, फिर स्क्रॉल करना, ये सब उसके कार्य हैं। तो क्लिक में क्या, माउस के द्वारा किसी भी ऑब्जेक्ट को चुनना, सेलेक्ट करने के लिए क्लिक किया जाता है, ठीक है। डबल क्लिक किसी ऑब्जेक्ट को चुनकर उसे क्रियान्वित करने के लिए डबल क्लिक किया जाता है। राइट क्लिक मेन्यू से संबंधित विकल्प का समूह खुलता है, ठीक है। उसका जो भी प्रॉपर्टीज है उसको देखने के लिए क्या समूह का विकल्प, विकल्प का समूह खुलता है, ठीक है, जिसे हम ड्रॉप डाउन मेन्यू कहते हैं। अब ड्रैग एंड ड्रॉप, कर्सर द्वारा स्क्रीन पर किसी भी ऑन आइकॉन को सेलेक्ट कर के उसे एक स्थान से दूसरे स्थान मूव करना, ठीक है। और उसके बाद पॉइंट और सेलेक्ट करना, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, स्क्रॉल, पेज को ऊपर नीचे करने के लिए किया जाता है। यह page up page down button जैसा कार्य करता है, ठीक है। और माउस को जो है P S two serial port जो रहता है उसके द्वारा या फिर यू एस बी द्वारा जोड़ा जाता है। माउस को वायरलेस तकनीक द्वारा भी क्या होता है, जोड़ा जाता है, ठीक है। मॉनिटर स्क्रीन पर जो मूविंग एरो हमें दिखाई देता है उसे कर्सर या पॉइंटिंग पॉइंटर कहते हैं, ठीक है। किसी भी ऑब्जेक्ट की ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी देखने के लिए माउस में राइट क्लिक बटन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब उसके बाद ट्रैक बॉल, तो इसमें जो बॉल है ना उसी टाइप से क्या रहता है, मैकेनिकल माउस में भी रहता है, ठीक है। अब ट्रैक बॉल एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जो माउस के तरह ही कार्य करता है, ठीक है। इसका प्रयोग कैड कैम में उपयोग किए जा सकते जा रहे हैं और कंप्यूटर सिस्टम में माउस के रूप में किया जाता है, ठीक है। ट्रैक बॉल में एक रबर की बॉल होती है, वही मैकेनिकल वाला, ठीक है, जो माउस के विपरीत डिवाइस के ऊपर लगी होती है, ठीक है।
जिसे आप चित्र में स्पष्ट देख सकते हैं यहाँ पे। और बॉल को लेफ्ट और राइट मूव करने पर कर्सर क्रमशः लेफ्ट और राइट मूव होता है, ठीक है। लेफ्ट और राइट मूव करने से लेफ्ट और राइट मूव होता है कर्सर। लाइट पेन, इसमें यह एक खास तरह का इलेक्ट्रॉनिक पैड पर चलने वाला एक पेन होता है, ठीक है। इस पेन से पैड पर जो भी अंकित रह, अंकित करते या लिखते हैं वह कंप्यूटर स्क्रीन में दिखता है और बाद में उसे स्टोर किया जाता है। इसका प्रमुखतः उपयोग इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर एवं चित्र बनाने में करते हैं, ठीक है। Light pen optical input device है। लाइट पेन क्या है? एक optical input device. Light pen में जिस पेन का प्रयोग किया जाता है उसे स्टाइलस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टाइलस भी कहते हैं, ठीक है। अब इसको एक बार ऊपर वाला देखते हैं। यह एक खास तरह का इलेक्ट्रॉनिक पैड पर चलने वाला एक पेन होता है, ठीक है। इस पेन से पैड पर जो भी अंकित करते हैं, ठीक है, जो भी अंकित करते हैं या लिखते हैं वह कंप्यूटर स्क्रीन में दिखता है और बाद में उसे स्टोर किया जाता है। इसका प्रमुखतः उपयोग इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर एवं चित्र बनाने में करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद जॉयस्टिक। जॉयस्टिक एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जो माउस और ट्रैक बॉल के सिद्धांत पर कार्य करता है। यह कार में लगी हुई गियर पैनल के जैसा होता है। इसका उपयोग वीडियो गेम एवं रोबोटिक्स में होता है। जॉयस्टिक कंप्यूटर पर गेम खेलना आसान बनाता है, ठीक है। क्या करता है? आसान बनाता है जॉयस्टिक जो है। अब उसके बाद आता है टच स्क्रीन। यह भी एक पॉइंटिंग इनपुट आउटपुट डिवाइस है जिन पर हम छूकर निर्देश देने का कार्य करते हैं। टच स्क्रीन में इंफ्रारेड किरणें स्क्रीन पर घूमती हैं। जब स्क्रीन को छुआ जाता है तो किरणों की गति प्रभावित होती है, जिससे कंप्यूटर द्वारा डिकोड कर लिया जाता है। जब भी वहाँ पे क्या रहता है, उसमें क्या रहता है, इंफ्रारेड किरण जो है स्क्रीन पर घूमते रहता है और हम लोग टच करते हैं तो उसमें जो चेंज आता है इंफ्रारेड किरण में, उसको क्या कर लेता है वो कंप्यूटर जो है डिकोड कर लेता है और जो हम लोग इंस्ट्रक्शन देना चाहते हैं उसको वो जान लेता है। उपयोग कहाँ कहाँ होता है ये? एटीएम में, ठीक है, और स्मार्टफोन या फिर कंप्यूटर आदि में भी ये क्या हो रहा है, यूज़ हो रहा है। एटीएम क्या है? इसका full form automatic teller machine, ठीक है, ऑटोमेटिक टेलर मशीन, जहाँ से पैसा निकलता है। अब अगला है इसमें टच पैड। टच पैड यह भी एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जिसे हम छूकर निर्देश देने का कार्य करते हैं। जैसे लैपटॉप में रहता है, लैपटॉप में कीबोर्ड के साथ एक आयताकार जगह होती है जहां हम अपने उंगलियों से स्क्रीन के कर्सर को मूव करते हैं। यह जगह टच पैड कहलाता है। लैपटॉप में माउस की जगह टच पैड का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। लैपटॉप में माउस की जगह टच पैड का प्रयोग किया जाता है, परंतु आधुनिक लैपटॉप में यूएसबी के माध्यम से माउस जोड़ा जा सकता है। लैपटॉप में माउस की जगह टच पैड का प्रयोग किया जाता है, परंतु आधुनिक जो अभी मॉडर्न लैपटॉप है उसमें यूएसबी के माध्यम से माउस जोड़ा जा सकता है। अब आता है स्कैनर। स्कैनर प्रमुख इनपुट डिवाइस है जो किसी चित्र या टेक्स्ट को डिजिटल रूप में परिवर्तित करने के लिए प्रयुक्त होती है। किसी भी चित्र या फिर क्या को टेक्स्ट को जो लिखा हुआ रहता है उसको परि डिजिटल रूप में परिवर्तित करने के लिए प्रयुक्त होते हैं। किसी भी दस्तावेज को कंप्यूटर में लंबे समय तक डिजिटल रूप में स्टोर करने के लिए एक स्कैनर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। स्कैनर किसी भी हार्ड कॉपी को स्कैन करने के लिए प्रकाश बिंब का प्रयोग करता है, ठीक है। अब स्कैनर के अंदर एक पतली पारदर्शी कांच होती है जिसके ऊपर हार्ड कॉपी को स्कैन करने के लिए रखा जाता है। स्कैनर के अंदर से एक तीव्र प्रकाश बिंब हार्ड कॉपी पर पड़ती है और प्रकाश के रिफ्लेक्शन से डिजिटल इमेज बनती है, ठीक है। अब स्कैनर से स्कैन किए गए डॉक्यूमेंट को बिट मैप इमेज के रूप में कंप्यूटर मेमोरी में स्टोर किया जाता है। स्कैनर से स्कैन किए गए जो भी डॉक्यूमेंट रहता है उसको बीट मैप इमेज के रूप में कंप्यूटर मेमोरी में स्टोर किया जाता है, ठीक है। स्कैनर हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में परिवर्तित करता है। स्कैनर द्वारा स्कैन किए गए डिजिटल कॉपी को हम इमेज के रूप में एडिट करते हैं, टेक्स्ट के रूप में एडिट नहीं किए जा सकते। क्यों? क्योंकि वहाँ पे वो इमेज को इमेज के फॉर्म में लेता है, ठीक है, टेक्स्ट के फॉर्म में वो नहीं लेता। तो इमेज को हम लोग एडिट कर सकते हैं लेकिन टेक्स्ट के फॉर्म में उसको एडिट नहीं कर सकते, ठीक है। तो अगला आता है इसमें क्या, ऑप्टिकल मार्क रीडर OMR, ठीक है। इसका उपयोग वस्तुनिष्ठ उत्तर पुस्तिकाओं को जांचने के साथ विकल्प युक्त चिन्हों के पढ़ने के लिए किया जाता है, पढ़ने में किया जाता है, ठीक है। किस लिए किया जाता है? वस्तुनिष्ठ उत्तर पुस्तिकाओं को जांचने के साथ विकल्प युक्त चिन्हों के पढ़ने में किया जाता है। और optical mark reader OMR input device है जो पेपर में पेंसिल या फिर पेन के निशान को पढ़ सकता है। प्रतियोगी परीक्षाओं में OMR का उपयोग किया जाता है। अब आता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर OCR। यह एक स्कैनिंग इनपुट डिवाइस है। इसकी सहायता से कागज कागज पर लिखे हुए डाटा को पढ़ा जा सकता है, ठीक है। OCR scan किए गए हार्ड कॉपी को डिजिटल वर्ड प्रोसेसिंग टेक्स्ट में बदलता है, वर्ड प्रोसेसिंग टेक्स्ट में बदलता है। स्कैनर से स्कैन किए गए डॉक्यूमेंट को हम इमेज के रूप में संपादित कर सकते हैं, जबकि OCR से स्कैन किए गए डॉक्यूमेंट को हम टेक्स्ट के रूप में संपादित कर सकते हैं, ठीक है। मतलब इसमें हम लोग चेंज करेंगे तो इमेज के फॉर्म में हम लोग चेंज नहीं कर सकते, इसमें टेक्स्ट के रूप में हमको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगला है इसमें क्या, magnetic ink character recogniser MICR, ठीक है। Magnetic ink character recogniser MICR, इसका उपयोग बैंकर चेक के नीचे लिखे विशिष्ट कोड को आयरन ऑक्साइड से जो लिखा रहता है से लिखे होते हैं उन चेक को पढ़ने के लिए किया जाता है, ठीक है। MICR code यहाँ पे यहाँ पे ये दिख रहा है, ये जो है ये MICR code है, ठीक है। इसको पढ़ने के लिए जो है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजर का उपयोग किया जाता है। और ये जो है ये कोड जो लिखा रहता है, विशिष्ट कोड किसमें लिखा रहता है, आयरन ऑक्साइड से लिखा रहता है, ठीक है। इस कोड में शून्य से नौ तक संख्या एवं चार विशेष चिन्ह कुल चौदह कैरेक्टर का प्रयोग किया जाता है। शून्य से नौ तक की संख्या और चार जो है ना विशेष कैरेक्टर, ठीक है, विशेष चिन्ह जो है इसमें चौदह कुल कैरेक्टर क्या किए जाते हैं, प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। तो नौ चार कितना, तेरह, तो शून्य से नौ तक कोई भी संख्या लेगा, ठीक है, और उसके बाद चार चिन्ह, और कुल इसमें जो है ना चौदह कैरेक्टर का प्रयोग किया जाता है। यह एक स्कैनिंग इनपुट डिवाइस है, ठीक है। अब उसके बाद आता है बार कोड रीडर BCR।
यह एक स्कैनिंग इनपुट डिवाइस है। इसका उपयोग किसी उत्पाद पर छपे हुए बार कोड को पढ़ने के लिए किया जाता है। बार कोड में तेरह अंक होते हैं। कितना अंक होता है? तेरह अंक होता है, ठीक है। बार कोड में होता है तेरह अंक। बार कोड रीडर द्वारा लेजर किरण, लेजर बीम का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसमें लेजर किरण उस उत्पाद के बीमों से टकराकर कंप्यूटर द्वारा ग्रहण किया जाता है, ठीक है। अब उसके बाद किसी उत्पाद पर प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को बार कोड कहते हैं। यहाँ पे दिख रहा है ये क्या है? बार कोड है। ये जो है यहाँ पे ये बार कोड है, ये ऐसा रहता है लाइन लाइन, तो ये जो है इसमें लेजर बीम डालते हैं तो फिर यहाँ से रिफ्लेक्ट होके जाता है और उसको कंप्यूटर क्या करता है, रीड करता है, ठीक है। कंप्यूटर उसको क्या करता है, ग्रहण करता है, रिफ्लेक्ट होके जो जाता है उसको, उसके हिसाब से वो उसको जानकारी को प्राप्त करता है। बार कोड पर किसी भी उत्पाद की महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। तो इसमें जो जानकारी रहता है वो रहता है उसको कंप्यूटर को प्राप्त होता है। और किसी उत्पाद पर प्रिंटेड लाइन के पैटर्न को क्या बोलते हैं, बार कोड बोलते हैं। और ये कितना अंक रहता है टोटल, तेरह अंक रहता है ये, ठीक है। अब उसके बाद आता है क्या, Q R code reader, quick response. तो क्यू आर कोड रीडर एक इनपुट डिवाइस है जो कि लेजर तकनीक से क्विक रेस्पॉन्स कोड को क्या रीड करता है, ठीक है। क्यू आर, क्यू आर का फुल फॉर्म क्या है, क्विक रेस्पॉन्स। तो क्विक रेस्पॉन्स कोड को क्या करता है, रीड करने के लिए क्यू आर कोड रीडर हम लोग उपयोग करते हैं। तो क्यू आर कोड का उपयोग मतलब प्रयोग डिजिटल भुगतान के समय किया जाता है। जैसे कि गूगल पे या फिर फ़ोन पे में क्या करते हैं, क्यू आर कोड दिखा करके पेमेंट करते हैं, तो उसी को बोल रहे हैं डिजिटल भुगतान के समय किया जाता है। फिर बायोमेट्रिक सेंसर, बायोमेट्रिक डिवाइस का प्रयोग सुरक्षा की दृष्टि से किया जाता है। यह घरों और संस्थानों में उपयोग लाया जाता है। यह अवैध व्यक्तियों के प्रवेश को रोकता है। बायोमेट्रिक डिवाइस में वैध व्यक्तियों का डेटा पहले से सेव कर लिया जाता है, ठीक है। जब कोई भी डिवाइस में स्कैन करता है तो प्राप्त इनपुट को पुराने सेव डेटा से मैच किया जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करते हैं, मैच होने पर व्यक्ति को एक्सेस मिल पाता है, अन्यथा उसको नहीं मिलता है, ठीक है। एक्सेस नहीं मिल पाएगा अगर यदि पहले से उसमें कोई डाटा दिया हुआ है कि हाँ यह व्यक्ति यहाँ पे काम करता है, फिर उसके बाद वो व्यक्ति वहाँ पे आके स्कैन किया अपना फिंगरप्रिंट या फिर आंख जो भी है, उसके बाद वो मिल जाता है, उससे मैच हो जाता है, तो उसको अंदर आने के लिए अलाउ करेगा, नहीं तो अलाउ नहीं करेगा। ऐसा वहाँ पे किया जाता है ऑफिस सब में। फिर फिंगरप्रिंट स्कैनर इसी का क्या है हिस्सा है बायोमेट्रिक सेंसर का, और क्या फेस स्कैनर भी इसी का हिस्सा है, ठीक है। तो फिंगरप्रिंट स्कैनर इसका उपयोग फिंगरप्रिंट के द्वारा किसी व्यक्ति के पहचान के लिए किया जाता है, ठीक है। इसका उपयोग कार्यालय में कर्मचारियों की उपस्थिति दर्ज कराने तथा वर्किंग आवर याद करने के लिए भी किया जाता है। अब फेस स्कैनर, इसका प्रयोग किसी भी व्यक्ति के चेहरे का स्कैन करने के लिए किया जाता है। डेटाबेस में फेस का मैच मिल जाने पर व्यक्ति को सिस्टम पर कार्य करने का एक्सेस मिल जाता है। फेस स्कैनर व्यक्ति के चेहरे के नाप के आधार पर डेटा इनपुट देता है। यह आंख और नाक के बीच की दूरी को मेजर करता है। किसको मेजर करता है फेस स्कैनर? आंख और नाक के बीच की दूरी को, आंख और नाक, आंख और नाक के बीच की दूरी को मेजर करता है। इसका प्रयोग बड़े संस्थानों, बैंक या फिर सामान्य मोबाइल में भी किया जाता है, ठीक है। जैसे मोबाइल को लॉक करते हैं तो फेस स्कैनर लगाते हैं, या फेस को हम लोग का वो क्या करता है, रिकॉग्नाइज करता है। उसके बाद क्या होता है, वो अनलॉक होता है, लॉक हुआ रहता है वो, ठीक है। तो इसके आगे अब फिर क्या है, रेटिना स्कैनर, इसका प्रयोग सिस्टम की सुरक्षा के लिए किया जाता है, ठीक है। यह व्यक्ति के रेटिना को स्कैन करता है और डेटाबेस में स्कैन इनपुट को स्टोर कर देता है। जब कोई भी यूज़र सिस्टम के सामने अपने रेटिना को स्कैन करता है तब स्कैनर स्कैन इनपुट को डेटाबेस में पहले से सेव डाटा से मैच करता है। मैच मिल जाने पर यूज़र को एक्सेस मिल जाता है। सेम जैसे उधर होता था, ठीक है, जैसे कि ऑफिस सब में होता है वो। फिर डिजिटलाइजर, ये क्या है, लाइट पेन की मदद से डिजिटलाइजर पर ड्राइंग बनाया जाता है जिसे कंप्यूटर डिजिटल रूप में इनपुट लेता है, ठीक है। इसका प्रयोग कैड कैम में किया जाता है। या फिर आजकल जैसे क्या हो रहा है, ऑनलाइन जो वीडियो बनाते हैं टीचिंग वाले लोग, वो लोग क्या करते हैं, इसका उपयोग करते हैं, ठीक है। फिर माइक्रोफोन, माइक्रोफोन में क्या है, कंप्यूटर में ध्वनि या फिर ऑडियो फॉर्मेट में डाटा को इनपुट करने के लिए उपयोग होता है किसका, माइक्रोफोन का। यह एक ऑडियो इनपुट डिवाइस है, ठीक है, इनपुट डिवाइस है। और माइक एनालॉग ध्वनि तरंगों को क्या करता है, डिजिटल रूप में बदलने का कार्य करता है। जो माइक लगा रहता है, जैसे ईयरफोन में एक ऐसा गुठलू सा रहता है, उसमें क्या रहता है, माइक रहता है। वो क्या करता है, जो एनालॉग ध्वनि तरंग रहता है उसको क्या करता है, वो डिजिटल रूप में बदलने का कार्य करता है। फिर आता है वेब कैमरा, इसका उपयोग फोटो, स्थिर छवियां या फिर वीडियो लेकर कंप्यूटर में इनपुट करने के लिए होता है। यह युक्ति विशेषकर ऑनलाइन वीडियो कॉलिंग हेतु उपयोग किया जाता है, ठीक है। यह एनालॉग प्रकाशीय सूचना को डिजिटल सूचना में बदलता है। एनालॉग जो प्रकाशीय सूचना रहता है उसको डिजिटल सूचना में बदलता है। अगला है फिर स्पीच रिकॉग्नाइजर सिस्टम। अब स्पीच रिकॉग्नाइजर सिस्टम यह एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है जिसके माध्यम से बोलकर कंप्यूटर में डाटा डाला जाता है, ठीक है। बोल करके उसमें डाटा डालते हैं कंप्यूटर में, तो ये क्या स्पीच रिकॉग्नाइजर के हेल्प से होता है, ठीक है। यह बोले हुए डाटा को टेक्स्ट के रूप में बदल देता है। क्या होता है, हम लोग बोलते हैं उसको ये सुन करके डाटा के रूप में, टेक्स्ट के रूप में बदल देता है डाटा को, ठीक है। उदाहरण Alexa Siri speech recognition system पर आधारित है, ठीक है, स्पीच रिकॉग्निशन सिस्टम पर आधारित है। जैसे गूगल खोलते हैं वहाँ माइक रहता है, उसमें हम लोग बोलते हैं, वो वहाँ पे क्या हो जाता है, टेक्स्ट के फॉर्म में आ जाता है, वही क्या है, स्पीच रिकॉग्नाइजिंग सिस्टम है। उसके बाद स्मार्ट कार्ड रीडर, ठीक है, तो इसकी सहायता से किसी विशेष कार्ड पर लिखे हुए डाटा को पढ़ा जाता है। इसका उदाहरण स्वाइप मशीन है, ठीक है। इसकी सहायता से किसी विशेष कार्ड पर लिखे हुए डेटा को पढ़ा जाता है। इसका उदाहरण स्वाइप मशीन है, जिसे हम एटीएम कार्ड स्वाइप करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद वर्तमान में इसका उपयोग कैशलेस ट्रांजैक्शन हेतु किया जा रहा है, ठीक। अब आता है आउटपुट युक्तियाँ, ठीक है, आउटपुट डिवाइसेस। कंप्यूटर में इनपुट के बाद हुए प्रोसेस से प्राप्त सूचना को आउटपुट कहते हैं। अब कंप्यूटर का संशोधित आंकड़ा आउटपुट कहलाता है, ठीक है। संशोधित आंकड़ा मतलब कि उसका जो उसको आ, मतलब जैसे हम लोग अपरिष्कृत डाटा देते हैं, प्रोसेसिंग करने के बाद जो आता है उसको क्या बोलते हैं, डाटा जो आता है उसको संशोधित डाटा, उसी को सूचना भी बोला जाता है, वो क्या है, आउटपुट कहलाता है। ऐसे उपकरण जिनका उपयोग कंप्यूटर के द्वारा प्रोसेस डाटा को प्राप्त करने के लिए किया जाता है, ऐसे उपकरण जिनका उपयोग कंप्यूटर के द्वारा प्रोसेस डाटा को प्राप्त करने के लिए किया जाता है, आउटपुट युक्तियां कहलाती हैं। जैसे कि मॉनिटर रहता है तो मॉनिटर से हम लोग क्या करते हैं, जो आउटपुट रहता है वो हमको वहाँ पे दिखता है, ठीक है। तो उसको प्राप्त करने के लिए प्रोसेस डाटा को हम लोग प्राप्त कर रहे हैं कैसे, देख करके, तो वो क्या है, इन आउटपुट युक्तियाँ कहलाता है, ठीक है वो।
तो आउटपुट में क्या क्या आ जाएगा, हार्ड कॉपी आउटपुट एक होता है, सॉफ्ट कॉपी आउटपुट। तो हार्ड कॉपी आउटपुट कौन कौन देते हैं, प्रिंटर और क्या, प्लॉटर। प्रिंटर क्या करता है, कोई भी हम लोग चीज़ जो वहाँ पे रहता है उसको छूने लायक हार्ड कॉपी, उसी को क्या बोलते हैं, जिसको छुआ जा सके। जैसे कि वो क्या देता है, जेरोक्स, उसको हम लोग छू सकते हैं। लेकिन सॉफ्ट कॉपी आउटपुट जैसे कि वीडियो, वीडियो को हम लोग छू नहीं सकते, ठीक है। तो प्लॉटर भी वैसा रहता है, वो क्या करना है, ग्राफ, ग्राफ बनाता है, ठीक है। वैसे ही क्या है इसमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में वीडियो आउटपुट है और ऑडियो आउटपुट, इसको हम लोग छू नहीं सकते, ठीक है। प्रोजेक्ट आता है कि इसमें वीडियो आउटपुट में प्रोजेक्टर आता है और मॉनिटर, और ऑडियो आउटपुट में स्पीकर और ईयरफोन। ऑडियो आउटपुट में क्या आता है, स्पीकर भी आता है और ईयरफोन भी आता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है मॉनिटर। मॉनिटर को क्या बोलते हैं, वी डी यू, ठीक है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विजुअल डिस्प्ले यूनिट। यह सॉफ्ट कॉपी प्रदान करने वाला एक लोकप्रिय आउटपुट DEVICE है जो प्रोसेस डाटा को स्क्रीन पर प्रदर्शित करता है। सॉफ्ट कॉपी प्रदान करने वाला लोकप्रिय आउटपुट DEVICE है जो प्रोसेस डाटा जो रहता है उसको स्क्रीन पर प्रदर्शित करता है, स्क्रीन पर दिखाता है, ठीक है। आजकल मानक एनिमेशन हेतु फ्रेम रेट 24 फ्रेम पर सेकंड है, ठीक है। मानक एनिमेशन हेतु, ठीक है, आजकल मानक एनिमेशन हेतु जो फ्रेम रेट है वो 24 फ्रेम पर सेकंड है, 24 एफ पी एस है, ठीक है। डाटा मॉनिटर पर डिस्प्ले होता है, डाटा किस पर, मॉनिटर पर डिस्प्ले होता है। वह छोटे छोटे बिंदुओं से बना होता है जिसे पिक्सल या फिर डॉट कहते हैं। जो भी डाटा रहता है वो मॉनिटर आउटपुट जो डाटा रहता है मॉनिटर पर डिस्प्ले होता है, वह छोटे छोटे बिंदुओं से बना होता है जिसे पिक्सल या फिर डॉट कहते हैं उस बिंदु को, ठीक है। एक वीडियो फ्रेम के, फ्रेम के तार में, तारम, तारतम्य से बना होता है, ठीक है। एक वीडियो जो रहता है वो फ्रेम के तारतम्य मतलब फ्रेम को यदि हम लोग जमाते हैं एकदम सीरियल वाइज, उससे क्या होता है, बना होता है वीडियो, ठीक है। फोटो को यदि हम लोग एकदम सीरियल वाइज ऐसे करके जमाते हैं और उसको एकदम <clears throat> मतलब ऐसे चलाते हैं उसको, तो क्या हो जाएगा, एक वीडियो बन जाएगा। उसी को क्या बोल रहा है, फ्रेम के तारतम्य से बना होता है एक वीडियो। इसमें डॉट या पिक्सल जितने नज़दीक होते हैं चित्र की क्वालिटी उतनी अच्छी होती है, जिसे डॉट पर इंच से मापा जाता है। मॉनिटर के कुछ प्रकार, कुछ प्रमुख प्रकार निम्नलिखित हैं। तो मॉनिटर का वर्गीकरण डिस्प्ले के आधार पर और तकनीक के आधार पर। तो डिस्प्ले के आधार पर मोनोक्रोम, ग्रेस्केल और कलर। तो मॉनिटर को हम लोग यदि बांटते हैं तो उसके डिस्प्ले के आधार पर तो या तो मोनोक्रोम होगा या तो ग्रेस्केल होगा या फिर कलर उसका होगा डिस्प्ले। अब उसके बाद तकनीक के आधार पर C R T cathode ray tube, जो पहले टीवी आता था पीछे साइड ऐसे निकला हुआ रहता था, ठीक है। अब उसके बाद एल सी डी जो है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ठीक है। उसके बाद आता है L E D light emitting diode, फिर आता है T F T thin film transistor, ठीक है। तो ये जो है तकनीक के आधार पर है। तकनीक के आधार पर C R T cathode ray tube, L C D liquid crystal display, L E D light emitting diode और T F T thin film transistor, ये चार। और इधर जो है डिस्प्ले के आधार पर तीन, मोनोक्रोम, ग्रेस्केल और कलर डिस्प्ले, ठीक है।
अब उसी का एक्सप्लेनेशन यहाँ पे डिस्प्ले के आधार पर मॉनिटर के प्रकार कितने थे, monochrome monitor, grey scale monitor और कलर मॉनिटर। तो मोनोक्रोम मॉनिटर क्या है, मोनोक्रोम मोनोक्रोम मॉनिटर स्क्रीन पर केवल एक रंग ही प्रदर्शित करता है। मोनो मतलब क्या होता है, एक, तो एक ही रंग क्या करता है, प्रदर्शित। यह मॉनिटर स्क्रीन पर आउटपुट को ब्लैक और व्हाइट रंग में प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो अगला आ जाता है फिर इसमें ग्रे स्केल मॉनिटर। ये ग्रे स्केल मॉनिटर स्क्रीन पर ग्रे रंग प्रदर्शित करता है, ठीक है। ग्रे स्केल मॉनिटर स्क्रीन पर ग्रे रंग प्रदर्शित करता है। यह मॉनिटर ब्लैक और व्हाइट कलर का प्रयोग करके स्क्रीन पर ग्रे कलर के सेट प्रदर्शित करता है, ठीक है। किसका किसका, ब्लैक और व्हाइट कलर का यूज करके स्क्रीन पर ग्रे कलर के सेट प्रदर्शित करता है। फिर आता है कलर मॉनिटर। कलर मॉनिटर में आ जाता है आरजीबी, रेड, ग्रीन और ब्लू कलर का प्रयोग करके बत्तीस, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस तथा दो सौ छप्पन रंग के सेट जो है स्क्रीन पर प्रदर्शित कर सकता है। ये कलर मॉनिटर जो रहता है वो आरजीबी मतलब रेड, ग्रीन, ब्लू कलर का प्रयोग करके बत्तीस, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस और दो सौ छप्पन रंग के सेट क्या कर सकता है, स्क्रीन पर प्रदर्शित कर सकता है, ठीक है। फिर तकनीक के आधार पर क्या आ जाएगा, कैथोड रे ट्यूब सीआरटी। तो सीआरटी तकनीक रंगीन आउटपुट प्रदान करने में सक्षम है, मतलब कि जो कैथोड रे ट्यूब है वो तकनीक क्या है, रंगीन आउटपुट प्रदान करने में सक्षम है। फिर जो कैथोड रे ट्यूब मॉनिटर एक वैक्यूम ट्यूब मतलब निर्वात ट्यूब और कैथोड किरणों का प्रयोग स्क्रीन पर डिस्प्ले प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद कैथोड रे मॉनिटर जो है रोस्ट ग्राफिक्स के तकनीक पर कार्य करता है। सीआरटी जो मॉनिटर है वो किसके तकनीक पर कार्य करता है, किस तकनीक पर, रोस्टर ग्राफिक्स, ठीक है, रोस्टर ग्राफिक्स तकनीक पर कार्य करता है। और सीआरटी मॉनिटर एक वैक्यूम ट्यूब और कैथोड किरणों का प्रयोग कर स्क्रीन पर डिस्प्ले प्रदर्शित करता है, ठीक है, स्क्रीन पर डिस्प्ले प्रदर्शित करता है। इसमें जो है तकनीक किस तकनीक पर कार्य करता है, ये रोस्टर ग्राफिक्स पर, cathode ray tube raster graphics पर तकनीक पर कार्य करता है, ठीक है। फिर एलसीडी लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, तो एलसीडी मॉनिटर एक पतली समतल सतह वाली मॉनिटर स्क्रीन है। क्या है, एक पतली समतल सतह वाली मॉनिटर स्क्रीन है। एलसीडी मॉनिटर स्क्रीन में चित्र के प्रदर्शित के लिए लिक्विड डिस्प्ले का प्रयोग करती है, ठीक है। तो एलसीडी मॉनिटर जो है स्क्रीन में चित्र के प्रदर्शन के लिए लिक्विड डिस्प्ले का क्या करता है, प्रयोग करता है। टीएफटी जो थिन फिल्म क्या है, यहाँ पे थिन फिल्म जो देखे थे, थिन फिल्म क्या था वो <clears throat> थिन फिल्म ट्यूब था ना, उस वो क्या है, एलसीडी मॉनिटर का एक प्रकार है, ठीक है, जिसे thin film transistor, thin film transistor कहा जाता है, ठीक है। थिन फिल्म ट्यूब नहीं, थिन फिल्म ट्रांजिस्टर कहा जाता है। टीएफटी भी क्या है, एलसीडी मॉनिटर का एक प्रकार है, इसका एलसीडी का। टीएफटी, टीएफटी एलसीडी मॉनिटर का एक प्रकार है जिसे थिन फिल्म ट्रांजिस्टर कहा जाता है, थिन फिल्म ट्रांजिस्टर कहा जाता है। एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड वर्तमान में प्रचलित मॉनिटर है जो हाई रिजोल्यूशन और हाई कंट्रास्ट के डिस्प्ले स्क्रीन पर प्रदर्शित करते हैं। वर्तमान में जो प्रचलित मॉनिटर है वो क्या है, हाई रिजोल्यूशन और हाई कंट्रास्ट के डिस्प्ले स्क्रीन पर प्रदर्शित करता है। कौन सा वो, लाइट एमिटिंग डायोड। एलईडी जो है मॉनिटर एलसीडी और सीआरटी की तुलना में कम बिजली का प्रयोग करता है। एलसीडी और सीआरटी मतलब कैथोड रे ट्यूब और LCD light liquid crystal display, इससे जो है कम लाइट खपत करता है। कौन सा, एलईडी मॉनिटर, ठीक है। सीआरटी मॉनिटर अधिक बिजली खपत करते हैं और अधिक ताप उत्पन्न करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्या है, टीएफटी जो है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, ये भी क्या है, एलसीडी मॉनिटर का एक क्या है, प्रकार है। किसका, LCD liquid crystal display monitor का एक प्रकार है जिसे थिन फिल्म ट्रांजिस्टर कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पे साइड में दिया है, ऊपर वाला क्या है, कैथोड रे ट्यूब है और नीचे वाला क्या है, ये लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले है, ठीक है। तो अगला है दक्षता। दक्षता किसका, मॉनिटर का, ठीक है। तो इसके क्या क्या आता है इसमें, रिफ्रेश रेट, तो इसे हर्ट्ज में मापा जाता है। रिफ्रेश रेट यह बतलाता है कि मॉनिटर एक सेकंड में कितनी बार सूचना को रिफ्रेश करता है, ठीक है। और रिजोल्यूशन ये क्या है, मॉनिटर पर क्षैतिज मतलब हॉरिजॉन्टल, ऊर्ध्वाधर मतलब वर्टिकल पिक्सल के संख्या के गुणनफल को रिजोल्यूशन कहते हैं। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जो पिक्सल रहते हैं उसके गुणनफल को रिजोल्यूशन कहते हैं। रेस्पॉन्स टाइम, मॉनिटर के स्क्रीन पर रंग बदलने में लगे समय को रेस्पॉन्स टाइम कहते हैं। यह जितना कम होगा मॉनिटर की दक्षता उतनी अधिक होगी। डॉट पिच, दो पिक्सलों के बीच की दूरी को डॉट पिच कहते हैं। डॉट पिच जितना अधिक होगा दक्षता उतना अधिक होगा। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, <clears throat> कलर मॉनिटर में लाल, हरा, नीला, R G B, red green blue रंग का प्रयोग किया जाता है। डिस्प्ले की इकाई डॉट पर इंच, डॉट्स पर इंच के द्वारा मापा जाता है। 15 इंच के स्टैंडर्ड मॉनिटर का रिजोल्यूशन 1024 क्रॉस सात सौ अड़सठ होता है। कितना, 1024 क्रॉस सात सौ अड़सठ होता है। ग्रे स्केल मॉनिटर यह ब्लैक एंड व्हाइट कलर का प्रयोग करके अन्य रंग पैदा करता है। ग्रे स्केल मॉनिटर यह ब्लैक एंड व्हाइट कलर का प्रयोग करके अन्य रंग पैदा करता है। मॉनिटर की वीडियो विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं। मॉनिटर को विजुअल डिस्प्ले यूनिट वीडीयू भी कहते हैं, ठीक है। मॉनिटर के स्क्रीन को हम टर्मिनल और कंसोल भी कहते हैं। मॉनिटर की स्क्रीन को हम टर्मिनल और कंसोल भी कहते हैं। विजुअल डिस्प्ले टर्मिनल तीन प्रकार के होते हैं। वीडीटी विजुअल डिस्प्ले टर्मिनल तीन प्रकार के होते हैं, dumb terminal, smart terminal, intelligent terminal. Dumb terminal में क्या है, डम टर्मिनल एक ऐसा डिस्प्ले टर्मिनल या मॉनिटर होता है जिसकी खुद की प्रोसेसिंग क्षमता और स्टोरेज क्षमता नहीं होती। डम टर्मिनल में ऐसा डिस्प्ले, ये एक ऐसा डिस्प्ले टर्मिनल या मॉनिटर होता है जिसकी खुद की प्रोसेसिंग क्षमता और स्टोरेज क्षमता नहीं होती। स्मार्ट टर्मिनल, स्मार्ट टर्मिनल एक ऐसा डिस्प्ले टर्मिनल है या फिर मॉनिटर होता है जिसकी खुद की प्रोसेसिंग क्षमता तो होती है परंतु स्टोरेज क्षमता नहीं होती। इंटेलिजेंट टर्मिनल, इंटेलिजेंट टर्मिनल में मेमोरी और प्रोसेस क्षमता होती है जिसे यूजर के द्वारा प्रोग्राम किया जा सकता है, इसलिए intelligent terminal input device user programmable है। इंटेलिजेंट टर्मिनल में मेमोरी और प्रोसेस क्षमता दोनों होती है।
प्रोसेस और मेमोरी क्षमता दोनों होती है, जिसे यूज़र के द्वारा प्रोग्राम किया जा सकता है। इसलिए इंटेलिजेंट टर्मिनल या फिर इंटेलिजेंट मॉनिटर को इनपुट DEVICE यूज़र प्रोग्रामेबल है ये, ठीक है। अब प्रिंटर, प्रिंटर एक हार्डवेयर आउटपुट DEVICE है। प्रिंटर COMPUTER से प्राप्त सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में बदलता है। इसका उपयोग COMPUTER पर प्रोसेस डाटा के हार्ड कॉपी के तौर पर प्रिंट के लिए किया जाता है। इनपुट आउटपुट DEVICE एक साझा आम संसाधन है, अर्थात प्रिंटर का प्रयोग किसी DEVICE के साथ जोड़कर शेयर करके आउटपुट प्राप्त कर सकते हैं। इनपुट या फिर आउटपुट DEVICE एक साझा आम संसाधन है, ठीक है, अर्थात प्रिंटर का प्रयोग कई DEVICE के साथ जोड़कर शेयर करके आउटपुट प्राप्त कर सकते हैं। प्रिंट को सॉरी प्रिंटर को सिस्टम के पैरेलल पोर्ट से जोड़ा जाता है। प्रिंटर को सिस्टम के पैरेलल पोर्ट से जोड़ा जाता है। पैरेलल पोर्ट में जो डाटा ट्रांसफ़र का स्पीड रहता है वो एक लाख पर सेकंड होता है, ठीक है। और प्रिंटर की प्रति सीपीएस जो गति रहती है प्रिंटर की, प्रिंटर की गति जो स्पीड है उसको सीपीएस, एलपीएम और पीपीएम से मापते हैं। सीपीएस मतलब कैरेक्टर पर सेकंड, एलपीएम मतलब लाइन पर मिनट, पीपीएम मतलब पेज पर मिनट से मापते हैं। किसी चित्र के रंग की गहराई को बिट से मापा जाता है। किसी भी चित्र के रंग की गहराई को बिट से मापा जाता है। अब प्रिंटर, तो प्रिंटर इसका प्रिंटर मतलब यहाँ पे जो तीसरा पॉइंट है, इसका उपयोग COMPUTER पर प्रोसेस डाटा के हार्ड कॉपी के तौर पर प्रिंट के लिए किया जाता है, ठीक है। अब प्रिंटर का वर्गीकरण, प्रिंटर क्षमता के आधार पर कैरेक्टर प्रिंटर, लाइन प्रिंटर या फिर पेज प्रिंटर। कैरेक्टर प्रिंटर मतलब पर सेकंड में कितना कैरेक्टर प्रिंट करेगा, लाइन प्रिंटर मतलब पर मिनट में कितना लाइन प्रिंट करेगा, पेज प्रिंटर में पर मिनट में कितना पेज प्रिंट करेगा वो देखते हैं। तो ये उसका क्षमता के आधार पर है। और कैरेक्टर प्रिंटर में क्या क्या आता है, जो कैरेक्टर छापते हैं एक बार में एक कैरेक्टर छापते हैं, वो कौन कौन से हैं, daisy wheel, dot matrix, thermal और इंकजेट, ठीक है। डेजी व्हील, डॉट मैट्रिक्स, थर्मल और इंकजेट। लाइन प्रिंटर में बैंड, ड्रम और चैन, ठीक है। लाइन प्रिंटर में बैंड, ड्रम और चैन। पेज प्रिंटर में लेजर, लेजर पेज प्रिंटर है। लाइन प्रिंटर में क्या क्या है, बैंड, ड्रम और chain. Character printer daisy wheel, dot matrix, thermal, inkjet. Print करने के तरीके के आधार पर impact printer, non impact printer, जिसमें इंपैक्ट होता है इंपैक्ट, जिसमें इंपैक्ट नहीं होता है वो नॉन इंपैक्ट। तो इंपैक्ट किसमें किसमें होता है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में होता है, डेजी व्हील प्रिंटर में होता है, लाइन प्रिंटर में होता है, लाइन प्रिंटर में तीनों, ठीक है, चैन, बैंड और ड्रम, चैन, बैंड और ड्रम, ठीक है। जो बैंड, ड्रम और चैन तीनों ये है क्या है, इंपैक्ट प्रिंटर है। लाइन प्रिंटर जो है इंपैक्ट प्रिंटर है। और कैरेक्टर प्रिंटर के जो डेजी व्हील है, डॉट मैट्रिक्स है, ये दोनों क्या है, इंपैक्ट प्रिंटर है। अब नॉन इंपैक्ट प्रिंटर में क्या क्या आएगा, लेजर प्रिंटर आएगा और जो बचा इधर थर्मल और इंकजेट प्रिंटर, ठीक है।
तो प्रिंटर के क्षमता के आधार पर पहला कैरेक्टर प्रिंटर, ऐसा प्रिंटर जो एक बार में एक या एक से अधिक कैरेक्टर को प्रिंट करता है, ठीक है। यह टाइपराइटर के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसकी स्पीड क्वालिटी को कैरेक्टर पर सेकंड से मापा जाता है। स्पीड क्वालिटी को कैरेक्टर पर सेकंड सीपीएस से मापा जाता है। कैरेक्टर प्रिंटर से कार्बन कॉपी प्राप्त की जा सकती है। और अपवाद कौन कौन सा है? थर्मल और इंकजेट। इससे कार्बन कॉपी प्राप्त की जा सकती है, इसका अपवाद है लेकिन थर्मल और इंकजेट। उदाहरण daisy wheel, dot matrix, thermal, inkjet, ये सब क्या है? कैरेक्टर प्रिंटर है। कौन कौन सा? Daisy wheel, dot matrix, thermal और इंकजेट। यहाँ पे ऊपर दिया हुआ है daisy wheel, dot matrix, thermal और इंकजेट, ये चारों क्या है? किसके? कैरेक्टर प्रिंटर के उदाहरण है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर एकमात्र ऐसा कैरेक्टर प्रिंटर है जो ग्राफिक्स को प्रिंट कर सकता है। बाकी जो कैरेक्टर प्रिंटर हैं वो ग्राफिक्स प्रिंट नहीं कर सकते। कौन सा कर सकता है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या है? एकमात्र ऐसा कैरेक्टर प्रिंटर है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर एकमात्र ऐसा कैरेक्टर प्रिंटर है जो ग्राफिक्स को प्रिंट कर सकता है। अब उसके बाद लाइन प्रिंटर, यह इम्पैक्ट प्रिंटर है, इसमें इम्पैक्ट होता ही है। ऐसा प्रिंटर जो एक बार में पूरा लाइन प्रिंट करता है, ठीक है। इसकी क्वालिटी को लाइन पर मिनट से मापा जाता है, लाइन पर मिनट से जाना जाता है। इस प्रिंटर के अंतर्गत चैन, बैंड और ड्रम प्रिंटर आते हैं। लाइन प्रिंटर के लाइन प्रिंटर से कार्बन कॉपी प्राप्त की जा सकती है, ठीक है। ये इम्पैक्ट प्रिंटर है, मतलब इससे क्या किया जा सकता है? कार्बन कॉपी प्राप्त किया जा सकता है। अब पेज प्रिंटर, पेज प्रिंटर में क्या क्या है? ऐसा प्रिंटर जो एक बार में पूरा पेज प्रिंट करता है, इसकी क्वालिटी को पेज पर मिनट से जाना जाता है। उदाहरण लेजर प्रिंटर, ठीक है। कैरेक्टर प्रिंटर में क्या है? ऐसा प्रिंटर जो एक बार में एक या एक से अधिक कैरेक्टर को प्रिंट करता है, ठीक है, एक या एक से अधिक भी कर सकता है। यह टाइपराइटर के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक। अब प्रिंट करने के तरीके के आधार पर प्रिंटर क्या क्या है? इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो इम्पैक्ट प्रिंटर में क्या है? इम्पैक्ट अर्थात दबाव अर्थात टक्कर से होता है। इम्पैक्ट अर्थात दबाव होता है, अर्थात ऐसा प्रिंटर जो कागज पर रिबन व कैरेक्टर को हैमर से चोट करके छपाई करता है उसे इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। ऐसा प्रिंटर जो कागज पर रिबन या कैरेक्टर को हैमर से चोट करके छपाई करता है उसे इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। इम्पैक्ट प्रिंटर ऐसा प्रिंटर है जिसमें प्रिंटिंग हेड से पेपर पर बलपूर्वक लेटर प्रिंट किया जाता है। ऐसा प्रिंटर है जिसमें प्रिंटिंग हेड से पेपर पर बलपूर्वक लेटर प्रिंट किया जाता है। Impact printer non impact printer की अपेक्षा धीमा होता है। इम्पैक्ट प्रिंटर में प्रिंटिंग से समय शोर होता है, प्रिंटिंग के समय शोर होता है। इम्पैक्ट प्रिंटर में प्रिंटिंग के समय शोर होता है। इम्पैक्ट प्रिंटर से कार्बन कॉपी प्राप्त की जा सकती है, ठीक है। अब इम्पैक्ट प्रिंटर्स के प्रकार क्या क्या हैं? Dot matrix printer, daisy wheel printer, dot matrix, daisy wheel, line printer और चेन प्रिंटर, ड्रम प्रिंटर।
लेन, लाइन, चेन और ड्रम, ये सब क्या है, और डॉट मैट्रिक्स और डेजी व्हील, ये सब इम्पैक्ट प्रिंटर हैं। तो इसके निम्न प्रकार हैं। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, इस प्रिंटर में प्रिंट हेड लगा होता है जिसमें कागज के टक्कर से कारण टक्कर के कारण प्रिंट होता है। इस प्रिंटर में प्रिंट हेड लगा होता है जिसमें कागज से टक्कर के कारण प्रिंट होता है। क्या लगा रहता है इसमें? प्रिंट हेड लगा रहता है जिसमें कागज से टक्कर के कारण प्रिंट होता है। इसमें नहीं, इनमें एक टाइम पर एक ही कलर से प्रिंट हो सकता है, इसलिए इसे मोनोक्रोम प्रिंटर भी कहते हैं। इसमें एक टाइम पर एक ही कलर से प्रिंट हो सकता है, इसलिए इसे मोनोक्रोम प्रिंटर भी कहते हैं। इस प्रिंटर के दो हिस्से होते हैं, रिबन होल्डर और ड्राइव होल्डर। रिबन होल्डर और ड्राइव होल्डर, कितने प्रकार, कितने हिस्से होते हैं? रिबन होल्डर और ड्राइव बेल्ट, ठीक है। दो प्रकार, दो हिस्से होते हैं, एक होता है रिबन होल्डर, रिबन को पकड़ने वाला, एक ड्राइव बेल्ट, ठीक है, drive belt. Dot matrix printer के हेड में पिन का मैट्रिक्स होता है, ठीक है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के हेड में पिन का मैट्रिक्स होता है जो सात, नौ, चौदह, अठारह और चौबीस के मैट्रिक्स में होता है। किसमें? सात, नौ, चौदह, अठारह और चौबीस, ठीक है, सात, नौ, चौदह, अठारह, चौबीस के मैट्रिक्स में होता है। अब यह कैरेक्टर प्रिंटर है जो डॉट या पिन के द्वारा प्रिंट करता है तथा इसके लिए प्रिंटिंग रिबन का प्रयोग किया जाता है। क्या है? एक कैरेक्टर प्रिंटर है जो डॉट या पिन के द्वारा प्रिंट किया जाता है, करता है, प्रिंट करता है तथा इसके लिए प्रिंटिंग रिबन का प्रयोग किया जाता है। इसकी क्वालिटी को डॉट्स पर इंच से मापा जाता है क्योंकि ये कैरेक्टर प्रिंटर है। इसका उपयोग मुख्यतः अकाउंटिंग एवं बिलिंग में किया जाता है। इस प्रिंटर द्वारा ग्राफ और रेखा चित्र उकेरे जा सकते हैं, परंतु इनकी गुणवत्ता बहुत ही निम्न होती है। जिस प्रकार आप चित्र में देख सकते हैं, प्रिंट हेड एस आकृति क्या कर रहा है, वो प्रिंट कर रहा है, जिसमें वह कई बार में एस अक्षर को सीक्वेंशियली प्रिंट कर रहा है, इसलिए यह एक सीक्वेंशियल प्रिंटर है, ठीक है। कई बार में वो प्रिंट कर रहा है, इसलिए वह एक सीक्वेंशियल प्रिंटर है। अब डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की गति प्रति सेकंड मुद्रित वर्ण की संख्या कैरेक्टर पर सेकंड से मापा जाता है, ठीक है। यह प्रिंटर एक टाइपराइटर के समान कार्य करता है। इसकी संचालन लागत कम होती है, ठीक है। इसको एक बार देखते हैं फिर से। इस प्रिंटर में प्रिंट हेड लगा होता है जिसमें कागज से टक्कर के कारण प्रिंट होता है, कागज से टक्कर के कारण प्रिंट होता है। इसमें एक टाइम पर एक ही कलर से प्रिंट हो सकता है, इसलिए इसको मोनोक्रोम प्रिंटर भी कहते हैं। इस प्रिंटर के दो हिस्से होते हैं, रिबन होल्डर और drive belt. Dot matrix printer के हेड में पिन का मैट्रिक्स होता है जो सात, नौ, चौदह, अठारह और चौबीस के मैट्रिक्स में होता है। यह कैरेक्टर प्रिंटर है जो डॉट या पिन के द्वारा प्रिंट करता है तथा इसके लिए प्रिंटिंग रिबन का प्रयोग करता किया जाता है, ठीक है। प्रिंटिंग रिबन का प्रयोग किया जाता है। इसकी क्वालिटी को डॉट्स पर इंच से मापा जाता है। किससे? डॉट पर इंच से, क्योंकि ये कैरेक्टर प्रिंटर है। इसका उपयोग मुख्यतः अकाउंटिंग एवं बिलिंग में किया जाता है। इस प्रिंटर द्वारा ग्राफ और रेखा चित्र उकेरे जा सकते हैं, परंतु इनकी गुणवत्ता बहुत ही निम्न होती है। जिस प्रकार आप चित्र में देख सकते हैं, प्रिंट हेड एस आकृति प्रिंट कर रहा है जिसमें वह कई बार में एस अक्षर को सीक्वेंशियली प्रिंट कर रहा है, इसलिए यह एक सीक्वेंशियल प्रिंटर है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की गति प्रति सेकंड मुद्रित वर्ण की संख्या कैरेक्टर पर सेकंड से मापा जाता है। यह प्रिंटर एक टाइपराइटर के समान कार्य करता है, इसकी संचालन लागत कम है। अब इसमें याद क्या रखना है, सिक्वेंशियल प्रिंटर है ये, ठीक है, और डॉट पर इंच से इसका क्या मापा जाता है, क्वालिटी, ठीक है। अब है इसमें क्या, daisy wheel printer. Daisy wheel printer क्या होता है, यह एक ठोस मुद्रा अक्षर वाला इम्पैक्ट प्रिंटर है। इसमें इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जो है ये क्या है, ये प्रिंटिंग व्हील है, ठीक है। यहाँ पे ये प्रिंटिंग व्हील दिया है ये, तो ये प्रिंटिंग व्हील जो है इसके ऊपर में क्या है, जो फॉन्ट रहता है वो छपा रहता है, जैसे कि ए बी सी डी यहाँ पे लिखा रहेगा, ठीक है, स्पोक्स के ऊपर में। और जैसे ही यहाँ पे हम लोग दबाते हैं किसी चीज़ को, जैसे ए लिखना है तो इधर अलग से ए लिखा रहेगा, वो स्पोक्स से कनेक्ट रहेगा, और जिस स्पोक्स में ए लिखा रहेगा उसको हम लोग दबाएंगे तो यहाँ पे वो क्या करेगा, पेपर पे वो लगेगा। ये वाला जो है यहाँ पे मान लीजिए ए लिखा है तो वो क्या करेगा, पेपर से ऐसे करके इम्पैक्ट होगा, तो वहाँ पे ए टाइप हो जाएगा, ठीक है। तो वो है ठोस मुद्रा अक्षर वाला इम्पैक्ट प्रिंटर है, ठीक है। इसका नाम डेजी व्हील इसलिए दिया गया क्योंकि इसके प्रिंट हेड की आकृति एक पुष्प गुलबहार, जिसका इंग्लिश में नाम क्या है, डेजी से मिलता है। डेजी व्हील प्रिंटर धीमी गति का प्रिंटर है, परंतु इसकी प्रिंटिंग क्वालिटी अच्छी होती है और लेटर क्वालिटी प्रिंटिंग सुविधा देता है। लेटर क्वालिटी प्रिंटिंग सुविधा मतलब इसका जो क्वालिटी रहता है लेटर का प्रिंट होता है उसका, वो अच्छा होता है। इसलिए जिस प्रकार चित्र में दर्शाया गया है कि डेजी व्हील प्रिंटर में एक प्रिंटिंग व्हील होता है, ये प्रिंटिंग व्हील होता है जिसमें प्रिंटिंग व्हील होता है जिसके चारों तरफ स्पोक्स लगे होते हैं। ये प्रिंटिंग व्हील है, इसके चारों तरफ स्पोक्स लगे हैं और इन स्पोक्स के ऊपर पेटल पर ठोस फॉन्ट छपे होते हैं, ठीक है। ये जो ठोस ठोस फॉन्ट है वो छपा होता है, ठीक है। उसी में आगे डेजी व्हील प्रिंटर में व्हील क्षैतिज दिशा में, क्षैतिज मतलब हॉरिजॉन्टल, ठीक है, क्षैतिज दिशा में क्या घूमकर प्रिंट की स्थिति पर आता है और हैमर द्वारा स्ट्राइक करके कैरेक्टर प्रिंट करता है। व्हील जो है क्षैतिज दिशा मतलब हॉरिजॉन्टल दिशा में घूमकर प्रिंट की स्थिति पर आता है और हैमर द्वारा क्या स्ट्राइक करके कैरेक्टर प्रिंट किया जाता है, ठीक है। यह एक रंग के कैरेक्टर प्रिंट कर सकता है, एक रंग के कैरेक्टर प्रिंट कर सकता है, ठीक है। इनमें ग्राफिक्स या चित्र प्रिंट नहीं कर सकते हैं। यह भी कैरेक्टर प्रिंटर है, इसमें ग्राफिक या चित्र प्रिंट नहीं कर सकते, यह भी कैरेक्टर प्रिंटर है। उदाहरण गोल्फ बॉल प्रिंटर, ठीक है, गोल्फ बॉल प्रिंटर। अब अगला आता है लाइन प्रिंटर। इसमें कैरेक्टर की बजाय एक लाइन को एक बार में छापा जा सकता है, कैरेक्टर की बजाय एक लाइन को एक बार में छापा जा सकता है। क्या होता है, लाइन प्रिंटर में एक बार में एक लाइन को छाप सकते हैं, जैसे कि इतना लाइन को एक बार वो छाप सकता है, इतना को पूरा, ठीक है। तो इसके छापने की गति 300 से 3000 लाइन प्रति मिनट होती है। कितना, 300 से 3000 लाइन प्रति मिनट। इसकी गति को लाइन पर मिनट से मापा जाता है। इसके तीन प्रकार होते हैं, ड्रम प्रिंटर, चैन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर। ड्रम, चैन और बैंड प्रिंटर। तो ड्रम प्रिंटर यह एक लाइन एवं इम्पैक्ट प्रिंटर है, ठीक है। ये एक लाइन प्रिंटर भी है और क्या है, इम्पैक्ट प्रिंटर भी है, ठीक है। यह प्रिंट के लिए ड्रम, रिबन, ड्रम प्रिंटर है तो ड्रम तो यूज होगा ही, ड्रम होगा, उसमें रिबन होगा, प्रिंटर हेड तथा हैमर का प्रयोग होता है, ठीक है। तो ड्रम रिबन जैसे यहाँ पे दिया है, ये ये क्या है, ये ड्रम है, ठीक है, ये ड्रम और उसमें रिबन लगेगा अलग से कागज, ठीक है। उसके बाद प्रिंटर हेड, प्रिंटर हेड मतलब ये जो है ये सब प्रिंटर हेड है, ये ये सब प्रिंटर हेड और हैमर का प्रयोग होता है जैसे कि उसको इम्पैक्ट करने के लिए, ठीक है। तो क्या क्या रहता है, ड्रम, फिर रिबन, फिर प्रिंटर हेड और क्या हैमर का प्रयोग करता है। जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है, ड्रम प्रिंटर तेज घूमने वाला एक ड्रम होता है जिसकी सतह पर अक्षर उभरे होते हैं। एक बैंड पर सभी अक्षरों का समूह होता है और ऐसे कई बैंड ड्रम पर लगे होते हैं। इन बैंड के माध्यम से लाइन की प्रत्येक स्थिति कैरेक्टर छापे जा सकते हैं। इन बैंड के माध्यम से लाइन की प्रत्येक स्थिति कैरेक्टर छापे जा सकते हैं, ठीक है। अब ड्रम तेजी से घूमता है और एक रोटेशन में एक लाइन छापता है, ठीक है। जब बैंड के कैरेक्टर एक लाइन में आते हैं, बैंड के कैरेक्टर एक लाइन में आते हैं तो हैमर पूरी लाइन को एक साथ प्रिंट कर देता है। जैसे कि कुछ लिखना है, ठीक है, तो ड्रम तेजी से घूमते रहता है, एक रोटेशन में एक लाइन में आता है, ठीक है। एक बार घूमा तो जो जो हम लोग सेट किए, जैसे कि हमको क्या लिखना है, ये सब लिखना है। जब बैंड के कैरेक्टर एक लाइन में आते हैं तो इतना लिख लिए, उसको सेट कर लिए, वहाँ पे ऐसे लिखे तो वो एक लाइन में, एक रोटेशन वो एक लाइन में आ गया। जैसे ही लाइन में आएगा उसको हैमर क्या कर देता है, पूरी लाइन को एक साथ प्रिंट कर देता है। हैमर हैमरिंग करेगा तो वो क्या हो जाएगा, पूरा लाइन प्रिंट हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, एक इम्पैक्ट प्रिंटर है। और इसमें क्या क्या होता है, प्रयोग क्या क्या किया जाता है, ड्रम का, रिबन का, प्रिंटर हेड का और हैमर का प्रयोग किया जाता है। चार चीज़ का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है चेन प्रिंटर। चेन प्रिंटर में यह एक लाइन एवं इम्पैक्ट प्रिंटर है, ठीक है। इस प्रिंटर में तेज घूमने वाली चेन और रिबन और हैमर होता है। चेन घूमते रहता है, फिर उसके बाद ये यहाँ पे दिख रहा है साइड में, ये यहाँ पे चेन दिख रहा है, ठीक है, ये चेन है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है चेन करके। और उसके बाद इसमें क्या है, रिबन भी है, ठीक है, रिबन है और हैमर का प्रयोग होता है, ठीक है। जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है, चैन के प्रत्येक कड़ी लिंक में एक कैरेक्टर फॉन्ट छपे होते हैं और प्रत्येक प्रिंट पोजीशन में हैमर लगे होते हैं, ठीक है। जैसे कि ये पेपर है, ठीक है, ये जो है ये पेपर दिखा रहा है, ठीक है, ये पेपर है और ये क्या है, ये चैन है, ठीक है, ये चैन है। तो यहाँ पे क्या लगा है, हैमर लगा है यहाँ पे, ये 132 हैमर पोजीशंस, ठीक है, 132 हैमर पोजीशन करके यहाँ पे लिखा है ये। और कुछ लिखना है तो जहाँ पे जैसे ए लिखना है तो ए की जगह को ये क्या करेगा, ऐसे हैमर करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ए छप जाएगा। वैसे ही ये क्या होगा, पूरा एक लाइन को एक साथ में जैसे हम लोग लिखते हैं तो एक साथ में ऐसे क्या करता है, वो हैमर करता है, ठीक है। एक लाइन एक साथ में हैमर होता है तो पूरा जो चैन रहता है उसका यहाँ पे लाइन यहाँ पे प्रिंट हो जाता है यहाँ पे, ठीक। तो ये क्या है, चैन घूमकर प्रत्येक फॉन्ट को क्या करता है, प्रिंटिंग पोजीशन पर लेकर आता है और हैमर द्वारा स्ट्राइक करके प्रिंट प्राप्त किया जाता है, ठीक है। ऐसे चैन घूम करके आएगा और प्रत्येक फॉन्ट को एक पोजीशन पर लेके आएगा और उसको क्या करेगा, हैमर स्ट्राइक करके प्रिंट प्राप्त कर सकते हैं, हैमर से स्ट्राइक करके प्रिंट प्राप्त कर सकते हैं। अब उसके बाद आता है बैंड प्रिंटर। यह एक लाइन प्रिंटर एवं इम्पैक्ट प्रिंटर है। यह चैन प्रिंटर की तरह ही कार्य करता है। फर्क सिर्फ इतना है कि प्रिंट के लिए चैन की जगह पर स्टील का बैंड प्रयोग में लाया जाता है। क्या स्टील का बैंड इसमें प्रयोग में लाया जा सकता है? ठीक है, स्टील का बैंड प्रयोग में लाते हैं किसके जगह पे? सिर्फ चैन के जगह पे। चैन प्रिंटर में तरह ही कार्य करता है चैन प्रिंटर, बस उसमें फर्क क्या है, चैन की जगह पे क्या लगाया जाता है, स्टील का बैंड इसमें प्रयोग किया जाता है। अब आता है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। ठीक है, इस तरह का प्रिंटर कागज़ पर चोट नहीं करता, बल्कि विभिन्न तरीकों से विद्युत रासायनिक विधि से इंक की फुहार कागज़ पर होती है जिसमें प्रिंट होता है। ठीक है, क्या होता है इसमें, विभिन्न तरीकों से विद्युत रासायनिक विधि, ठीक है, इलेक्ट्रोकेमिकल विधि से क्या होता है इसमें इंक की फुहार, मतलब कि उसमें क्या होता है, फुहार जाता है कागज़ पर और जिससे प्रिंट होता है इससे। ठीक है, रेखा चित्र, ग्राफ, टेक्स्ट किसी भी प्रकार का प्रिंट रंगीन प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, रेखा चित्र, ग्राफ, टेक्स्ट किसी भी प्रकार का प्रिंट रंगीन प्राप्त कर सकते हैं। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर से कार्बन कॉपी नहीं प्राप्त की जा सकती। यह प्रिंटर शोर नहीं करते, इनकी गति तीव्र होती है तथा क्वालिटी भी अच्छी होती है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर मोनोक्रोम और कलर दोनों प्रकार के होते हैं। ठीक है, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में कागज़ और प्रिंट सतह के बीच सीधा संपर्क नहीं होता, क्योंकि नॉन इम्पैक्ट है तो इसमें सीधा संपर्क कैसे होगा, अगर संपर्क हो गया मतलब तो ये इम्पैक्ट में आ जाएगा। ठीक है, तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में कागज़ और प्रिंट सतह के बीच सीधा संपर्क नहीं होता। कुछ महत्वपूर्ण नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर हैं क्या, इंकजेट प्रिंटर, लेजर प्रिंटर और एक है थर्मल प्रिंटर। ठीक है, तो तो पहला है इसमें इंकजेट प्रिंटर। यह एक कैरेक्टर प्रिंटर है। यह प्रिंट करने के लिए रासायनिक स्याही का प्रयोग करता है। किसका प्रयोग करता है? रासायनिक स्याही का प्रयोग करता है, जो कि एक कॉर्टेज में भरा जाता है। और इसमें जो है ये क्या है, एक कॉर्टेज है। ठीक है, ये जो दिख रहा है ये बॉक्स टाइप का ये कॉर्टेज है। ठीक है, इसमें स्याही भरा है। जैसा चित्र में आप देख सकते हैं कि एक स्लाइडिंग बेल्ट है जिस पर कॉर्टेज लगा हुआ है। ये जो है ये, ये क्या बोल रहा है, ये वाला जो, ये जो इंडिकेट कर रहा है वो क्या है, स्लाइडिंग बेल्ट है। ठीक है, ये स्लाइडिंग ड्राइविंग बेल्ट है और स्लाइडिंग बेल्ट है। ठीक है, जो ड्राइविंग बेल्ट के माध्यम से बाएं और दाएं ओर चल रहा है, ये है क्या, ड्राइविंग बेल्ट। इसके माध्यम से लेफ्ट से राइट वो चल रहा है और पेपर पर अक्षरों को स्प्रे करता चल रहा है। ठीक है, इसमें कॉर्टेज के चार चैम्बर बने होते हैं जिसमें लाल, काला, पीला व नीला, ठीक है, रेड, ब्लू, येलो और क्या है, ब्लैक। ठीक है, रेड, ब्लैक, येलो और ब्लू, आर बी वाई बी। ठीक है, रेड, ब्लैक, येलो और ब्लू रंग की गीली स्याही भरी होती है। चार कलर होते हैं, चार चैम्बर इसमें क्या होता है, बना होता है कॉटेज में। इसमें लाल रंग रहता है, काला रंग रहता है, पीला रंग रहता है और नीला रंग रहता है। ठीक है, रंग की गीली स्याही भरी होती है इसमें। ठीक है, इस रंग के, और इन्हीं रंगों के मिश्रण के परिणाम स्वरूप रंगीन प्रिंट निकलता है। किसका किसका, रेड, ब्लैक, येलो और ब्लू, ठीक है। यह मोनो तथा कलर दोनों तरह के होते हैं, मतलब सिंगल कलर और मल्टी कलर दोनों तरह के होते हैं। स्याही के लिए कार्टेज का उपयोग होता है, ठीक है। इसकी स्पीड कम होती है और खर्चीला होता है, स्पीड कम रहता है और खर्चीला होता है। इसमें प्रिंट गुणवत्ता अच्छी होती है। प्रिंट क्वालिटी 300 डॉट पर इंच होता है, ठीक है, 300 डॉट पर इंच। ये कैरेक्टर प्रिंटर है तो डॉट पर इंच में इसका क्वालिटी देखेंगे, ठीक है। तो 300 डॉट पर इंच होता है। इसमें एक प्रिंट हेड होता है जिसमें चौंसठ छोटे जेट नोजल हो सकते हैं। अब इसमें प्रिंट हेड कौन सा है, ये जो है, ये ये वाला, ये क्या है, प्रिंट हेड है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, चौंसठ छोटे जेट नोजल हो सकते हैं। कितने, चौंसठ, चौंसठ छोटे जेट नोजल हो सकते हैं इसमें। अब यह स्याही जेट की सहायता से प्रिंट करता है, यह स्याही जेट की सहायता से प्रिंट करता है, जिससे प्रिंटर प्रिंट करने के लिए आयनाइज्ड स्याही का छिड़काव करता है। यह स्याही जेट की सहायता से प्रिंट करता है, जिसमें प्रिंटर प्रिंट करने के लिए प्रिंट करने के लिए आयनाइज्ड स्याही का छिड़काव करता है। इंक जेट प्रिंटर में कलर कार्टेज का खर्च बहुत अधिक होता है और इन्हें बार बार बदलना पड़ता है, जिससे अन्य प्रिंटरों की अपेक्षा थोड़ा यह महंगा है, ठीक है। तो इसमें याद क्या क्या करना है, इसमें ये जो है ये चार कलर होते हैं, ठीक है, चार चैम्बर होते हैं इसमें। इसमें कॉटेज के चार चैम्बर होते हैं। इसमें क्या क्या कलर रहता है, चार चैम्बर रहता है इसमें, लाल, काला, पीला, नीला, ठीक है, लाल, काला, पीला, नीला, ये सब कलर रहता है इसमें। और इसमें जो है क्या मोनो और दो कलर दोनों, मोनो कलर, मोनो तथा कलर दोनों तरह के होते हैं ये, ठीक है। इसमें क्या है, प्रिंट गुणवत्ता अच्छा होता है, इसका क्वालिटी क्या है, 300 डॉट पर इंच से मापा जाता है। इसमें जो है चौंसठ छोटे जेट नोजल हो सकते हैं, ठीक है। और ये जो है आयनाइज्ड स्याही का छिड़काव करता है। किसके लिए, इसके सहायता से वो प्रिंट करने के लिए, प्रिंटर प्रिंट करने के लिए आयनाइज्ड स्याही का छिड़काव करता है। इंक जेट प्रिंटर के कलर कॉटेज का खर्च बहुत अधिक होता है, इसलिए थोड़ा महंगा रहता है, ठीक है। अब लेज़र प्रिंटर, यह एक पेज प्रकार का प्रिंटर है, ठीक है, एक पेज प्रकार का प्रिंटर है। यह प्रिंट करने के लिए photo conductive drum, photo conductive drum, laser beam, आयनित सूखी स्याही एवं टोनर कार्टेज का प्रयोग करता है। लेज़र प्रिंटर प्रिंट करने के लिए प्रकाशीय किरण या लेज़र बीम का प्रयोग करता है। यह लेज़र बीम को लेंस में फोकस करता है। लेज़र बीम लेंस से परावर्तित होकर, रिफ्लेक्ट होकर ड्रम पर पड़ती है। फोटो कंडक्टिव ड्रम, जिसे तस्वीरग्राही ड्रम भी कह सकते हैं, यह लेज़र की किरणों से गर्म हो जाता है। लेज़र की किरणों से गर्म हुए ड्रम कॉटेज की सूखी स्याही को अपने ऊपर चिपका लेती है और ड्रम पर चिपके हुए स्याही पेपर पर अक्षर के रूप में पेस्ट हो जाते हैं, ठीक है। क्या होता है इसमें, एक पेज प्रकार का प्रिंटर है ये। यह प्रिंट करने के लिए फोटो कंडक्टिव ड्रम, ठीक है, photo conductive drum, laser beam, आयनित सूखी स्याही तथा टोनर कार्टेज का प्रयोग करता है। लेजर प्रिंटर प्रिंट करने के लिए प्रकाशीय किरण या फिर लेजर बीम का क्या होता है वो प्रयोग करता है। या लेजर बीम को लेंस में फोकस करता है। अब लेंस में फोकस करेगा तो वहाँ से क्या हो जाता है, ये है लेज़र बीम, ठीक है, ये यहाँ पे है लेज़र बीम, ये यहाँ से ये क्या कर रहा है, लेज़र बीम को लेंस पे फोकस करता है। लेज़र बीम लेंस से परावर्तित होकर ड्रम पर पड़ती है, वहाँ से ये कहाँ जाता है, ड्रम पे पड़ता है, ठीक है। यहाँ आया, यहाँ से रिफ्लेक्ट होके यहाँ से ऐसे गया, फिर यहाँ से रिफ्लेक्ट होके इसमें आया, ड्रम पे पड़ा। अब ड्रम पे पड़ा, उसके बाद क्या होता है, ड्रम जो है फोटो कंडक्टिव ड्रम, जिसे तस्वीरग्राही ड्रम भी कहते हैं, या लेजर की किरणों से गर्म हो जाता है, गर्म गर्म हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, लेजर किरणों से गर्म हुए ड्रम कॉटेज की सूखी स्याही को, जो कॉटेज रहता है उसकी सूखी स्याही को क्या कर लेता है, ये अपने ऊपर चिपका लेता है और इसके ऊपर जो है ना पेपर पर अक्षर के रूप में पेस्ट हो जाते हैं, ठीक है। ये जो स्याही है पेपर पर अक्षर के रूप में पेस्ट हो जाते हैं। इसी में क्या आता है, लेजर प्रिंटर में आ गए, इसमें सूखी स्याही पाउडर इंक का प्रयोग किया जाता है जो कि आवेशित होता है, मतलब कि चार्ज्ड होता है, ठीक है। ये चार्ज्ड होता है जो इसमें सूखी स्याही रहता है वो। इसमें लेजर बीम की सहायता से प्रिंट होता है। इसमें प्रयुक्त लेजर सेमीकंडक्टर होता है, ठीक है। लेजर जो रहता है वो सेमीकंडक्टर होता है। यह भी मोनोकलर व रंगीन दोनों होता है। यह पेज प्रिंटर के अंतर्गत आता है। इसकी गुणवत्ता व स्पीड दोनों ही ज़्यादा होती है। इसका प्रयोग मुख्यतः डेस्कटॉप पब्लिशिंग में किया जाता है। प्रिंट क्वालिटी 300 डॉट पर इंच होता है। ये क्या है, एक क्या ये जो लेज़र है वो क्या है, 300 डॉट पर इंच होता है। किसका, जो लेज़र प्रिंटर है 300 डॉट पर इंच तो नहीं होना चाहिए, ये गलत है, ठीक है, ये गलत है 300 डॉट पर इंच, क्योंकि ये पेज प्रिंटर है तो ये पेज पर मिनट में आएगा, इसका जो क्वालिटी आएगा, तो ये गलत है। इसमें एक बेलनाकार ड्रम होता है जिसे फोटो रिसेप्टर या फिर तस्वीरग्राही कहा जाता है। लेजर प्रिंटर में प्रिंटिंग प्रोसेस के लिए टोनर कार्टेज का उपयोग किया जाता है। प्रिंटिंग प्रोसेस में क्या होता है, टोनर कार्टेज, टोनर कार्टेज से ही तो क्या करता है, स्याही को अपने में चिपकाता है, कौन, फोटो रिसेप्टर, और उसको जो पेपर आता है उसमें क्या करता है, चिपका करके आगे भेज देता है पेस्ट करके, ठीक है। इससे क्या होता है, हमको जेरोक्स कॉपी मिलता है, ठीक है। फिर अब अगला आता है क्या, थर्मल प्रिंटर। तो इसमें इंक का उपयोग नहीं होता। इसमें जो है थर्मो थर्मोक्रोमिक पेपर, थर्मोक्रोमिक पेपर रसायन युक्त विशेष कागज का उपयोग होता है। इसमें इंक का उपयोग नहीं होता थर्मल प्रिंटर में, इसमें थर्मोक्रोमिक पेपर का उपयोग होता है। इसमें हीटर, ताप के प्रभाव, हीटर लगा होता है जो पेज को काला करता है, ठीक है, हीटर लगा होता है वो पेज को काला करता है। इसकी स्पीड सभी प्रिंटरों से तेज है। यह एक कैरेक्टर प्रिंटर है। थर्मल फ्लैट बेड प्रिंटर का एक प्रकार है, ठीक है, थर्मल फ्लैट बेड प्रिंटर का एक प्रकार है। अब ये क्या है, एक कैरेक्टर प्रिंटर है, ठीक है, इसकी स्पीड सभी प्रिंटरों से तेज है। इसमें जो है क्या हीटर लगा होता है जो पेज को काला करता है, ठीक है। ये थर्मोक्रोमिक पेपर का उपयोग करता है। कौन सा पेपर, थर्मोक्रोमिक पेपर का उपयोग करता है। अब आगे है प्लॉटर। इसका उपयोग बड़ी ड्राइंग, चित्र, पोस्टर बनाने के लिए किया जाता है। मैकेनिकल वस्तुओं के ब्लूप्रिंट, ऑटोकेड, कैड कैम इत्यादि के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। किसके लिए, बड़ी ड्राइंग, चित्र, पोस्टर बनाने के लिए और मैकेनिकल वस्तुओं के ब्लूप्रिंट, ऑटोकैड, कैड कैम इत्यादि के लिए प्रयोग किया जाता है। सर्वोत्तम ग्राफिक्स प्लॉटर के द्वारा बनाया जाता है। सबसे अच्छा जो ग्राफिक्स है वो किसके द्वारा, प्लॉटर के द्वारा बनाया जाता है। इसके दो प्रकार होते हैं, ड्रम पेन प्लॉटर और समतल प्लॉटर, फ्लैटेड फ्लैट बेड प्लॉटर, ठीक है, उसी को बोलते हैं क्या, समतल प्लॉटर। अब ड्रम पेन प्लॉटर क्या होता है, इस प्लॉटर में ड्रम और पेन का प्रयोग किया जाता है। ड्रम पेन नाम से पता चल रहा है, ड्रम पेन प्लॉटर, इसमें ड्रम और पेन का प्रयोग किया जाता है।
ड्रम में प्रिंट करने योग्य पेपर चिपका होता है जिस पर पेन से प्रिंट किया जाता है, ठीक है। यह इस प्रिंट में कई पेन होल्डर लगे होते हैं जो पेन के समूह को ऊर्ध्वाधर मतलब वर्टिकल होल्ड करके रखते हैं। इन्हीं ऊर्ध्वाधर पेनों की सहायता से ड्रम पर लगे प्रिंटिंग पेपर पर प्रिंट किया जाता है। पेन होल्डर प्लॉटर में दोनों में गति कर सकते हैं, ठीक है। पेन होल्डर प्लॉटर में दोनों में गति कर सकते हैं, दोनों को हम लोग क्या कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं, उसका स्पीड दे सकते हैं, ठीक है। फिर समतल प्लॉटर, फ्लैट बेड प्लॉटर, इसका प्रयोग three D three D design एवं ग्राफिक्स डिज़ाइन करने बनाने के लिए किया जाता है। किसके लिए? थ्री डी डिज़ाइन व ग्राफिक्स डिज़ाइन बनाने के लिए किया जाता है। इसकी गुणवत्ता उच्च होती है और ये तीव्र गति से प्रिंट करते हैं। इनमें प्रिंटिंग के लिए एक समतल बेड व ट्रे का प्रयोग किया जाता है। इस पर प्रिंटिंग करने के लिए पेपर या ऑब्जेक्ट को रखा जाता है, ठीक है। प्रिंटिंग करने के लिए पेपर या ऑब्जेक्ट को रखा जाता है। इन प्लॉटर में भी पेन का प्रयोग किया जाता है जो समतल सतह पर ऊपर नीचे दाएं बाएं गति करके पेपर या ऑब्जेक्ट पर आकृति प्रिंट करती है। त्रिविमीय ऑब्जेक्ट जो है, थ्री डी जो ऑब्जेक्ट रहता है पर प्रिंट करने के लिए इन समतल प्लॉटर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है नोट में प्लॉटरों के अन्य प्रकार जो बाजार में उपलब्ध हैं, इंकजेट प्लॉटर, वाइड फॉर्मेट और प्लॉटर थर्मल प्लॉटर, फिर कटिंग प्लॉटर, ठीक है। अब इसमें जो है एक बार इसको अच्छे से देख लेते हैं। ड्रम पेन प्लॉटर, इस प्लॉटर में ड्रम और पेन का क्या होता है, प्रयोग किया जाता है। जैसे कि यहाँ पे क्या है, एक ड्रम है ऐसे और इधर से ऐसे पेन लगा हुआ है, ठीक है। तो ये ड्रम में इसमें हम लोग क्या कर देते हैं, यहाँ पे एक पेपर को लगा देते हैं जिसमें प्रिंट करना है, ठीक है। इसके ऊपर में चिपका रहता है और पेन जो है ना उसको जिस पर पेन से प्रिंट किया जाता है, इस पेपर पर क्या किया जाता है, पेन से प्रिंट किया जाता है, ठीक है। इस प्रिंट इस प्रिंटर में कई पेन होल्डर लगे होते हैं, कई पेन होल्डर लगे हैं, ठीक है। यहाँ पे अब ये लोग क्या कर रहे हैं, ये प्रिंटर, ये जो पेन है वो इस पेपर पे क्या करेगा, प्रिंट करेगा, ठीक है। ऐसे इसमें तो इसमें प्रिंट करते जाएगा, पेपर पर प्रिंट किया जाता है। पेन होल्डर प्लॉटर दोनों गति करते हैं, तो पेन इसको भी आगे पीछे इधर उधर कर सकते हैं और ये पेपर को भी ऐसे आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें समतल प्लॉटर, इसका प्रयोग थ्री डी डिज़ाइन एवं ग्राफिक्स डिज़ाइन करने के लिए किया जाता है। इसकी गुणवत्ता उच्च होती है और ये तीव्र गति के प्रिंट करते हैं, ठीक है। इनमें प्रिंटर के लिए एक समतल बेड, समतल बेड व ट्रे का प्रयोग किया जाता है, ऐसा रहता है, ठीक है। अब इसमें क्या करते हैं, जिस पर प्रिंटिंग करने के लिए पेपर या ऑब्जेक्ट, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट ऐसे रख दिया, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट रखा है यहाँ पे, उसमें क्या करता है, प्लॉटर में भी पेन रहता है, इसमें भी क्या रहता है, इन प्लॉटर में भी पेन रहता है। तो वो पेन क्या करता है, ऐसे आगे पीछे ऊपर नीचे ऐसे आएगा, नीचे ऊपर ऐसे जा सकता है और ऐसे लेफ्ट राइट भी ऐसे आ जा सकता है। तो उस हिसाब से वो क्या करता है, इधर प्रिंट करता है ऐसे इधर इधर और ऊपर में भी ऐसे प्रिंट कर सकता है, ठीक है। तो जो समतल सतह पर ऊपर नीचे दाईं बाईं गति करके पेपर या ऑब्जेक्ट पर आकृति प्रिंट करते हैं। त्रिविमीय थ्री डी ऑब्जेक्ट पर प्रिंट करने के लिए इन समतल प्लॉटर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है।
अब प्रिंटर के बाद क्या आ जाता है, अगला आउटपुट DEVICE स्पीकर। स्पीकर एक ऑडियो आउटपुट DEVICE है। स्पीकर साउंड कार्ड से प्राप्त डिजिटल सिग्नल को क्या करता है, एनालॉग ध्वनि सिग्नल में बदलता है। क्या करता है, साउंड कार्ड से प्राप्त डिजिटल सिग्नल को एनालॉग ध्वनि सिग्नल में बदलता है। जैसे अंदर में कुछ भी साउंड कार्ड है, वहाँ से क्या होगा, वो डिजिटल सिग्नल प्राप्त करेगा, उसको हम लोग को सुनाई देगा, समझ में आएगा, ऐसा उसको क्या एनालॉग सिग्नल में बदलता है। सामान्य शब्दों में कह सकते हैं यह डिजिटल ध्वनि तरंगों को साउंड के फॉर्म में बदलता है, जिसको हम लोग समझ सकें। यह एक मल्टीमीडिया DEVICE है, ठीक है, मल्टीमीडिया DEVICE है। अब स्पीकर का उपयोग साउंड ऑडियो फॉर्मेट के डाटा का आउटपुट प्राप्त करने के लिए किया जाता है, ठीक है। मल्टीमीडिया DEVICE है ये, क्या साउंड ऑडियो फॉर्मेट के डाटा का आउटपुट प्राप्त करने के लिए किया जाता है इसका उपयोग। अब आता है हेडफोन। यह एक मल्टीमीडिया आउटपुट DEVICE है। हेडफोन के साथ इनबिल्ट माइक होने पर इसका उपयोग, इसका प्रयोग इनपुट और आउटपुट DEVICE दोनों ही रूप में होता है, ठीक है। माइक इनपुट है और ये जो हेडफोन है वो आउटपुट है। इसका उपयोग भी स्पीकर की तरह होता है, जो साउंड या ऑडियो फॉर्मेट को आउटपुट में के रूप में प्रदान करता है, ठीक है। अगला आता है प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर हमें COMPUTER के स्क्रीन पर दिख रहे डिजिटल डाटा का सॉफ्ट कॉपी आउटपुट उपलब्ध कराता है। प्रोजेक्टर हमें COMPUTER की स्क्रीन पर दिख रहे डिजिटल डाटा का सॉफ्ट कॉपी आउटपुट उपलब्ध कराता है। प्रोजेक्टर का उपयोग COMPUTER के आउटपुट को बड़ी स्क्रीन या पर्दे पर दर्शाने के लिए किया जाता है, जैसे कि मूवी सब में, थिएटर हॉल में, ठीक है। ऑब्जेक्ट, अब उसके बाद प्रोजेक्ट का प्रयोग मनोरंजन, बड़ी मीटिंग, कॉन्फ्रेंस और प्रेजेंटेशन के लिए किया जाता है। प्रोजेक्टर का प्रयोग जो है मनोरंजन के लिए, बड़ी मीटिंग के लिए, कॉन्फ्रेंस और प्रेजेंटेशन के लिए किया जाता है। प्रोजेक्टर लेंस व इमेज के बीच की, प्रोजेक्टर लेंस रहता है और इमेज के बीच की दूरी को थ्रोन डिस्टेंस कहते हैं। क्यों? क्योंकि इमेज को वो फेंक रहा है, ठीक है। तो जिस स्क्रीन पे इमेज बन रहा है और जहाँ पे प्रोजेक्टर रखा है उसके बीच में जो गैप है उसको क्या बोलते हैं, थ्रोन डिस्टेंस कहते हैं। यह वह दूरी होती है जहाँ तक प्रोजेक्टर प्रोजेक्ट कर सकता है, ठीक है। जहाँ तक उसका लास्ट जो कैपेसिटी है वो है ये क्या, थ्रोन डिस्टेंस, ठीक है। वह सतह जहाँ पर हम प्रोजेक्ट वह इमेज या वीडियो प्राप्त करते हैं उसे प्रोजेक्शन स्क्रीन कहते हैं, ठीक है। जैसे कि प्रोजेक्शन स्क्रीन बोले तो जैसे मूवी देखने का वहाँ पे जो स्क्रीन जो दिखता है वो क्या है, प्रोजेक्शन स्क्रीन है, ठीक है। अब प्रोजेक्ट करने के तरीके और प्रोजेक्शन स्क्रीन के आधार पर प्रोजेक्टर के प्रकार, प्रोजेक्ट करने की तरीके कैसे तर, किस तरीके से प्रोजेक्ट कर रहा है और प्रोजेक्शन स्क्रीन जो स्क्रीन है उसका जहाँ पे क्या बन रहा है, इमेज या फिर वीडियो हमको प्राप्त हो रहा है, तो उसके आधार पर प्रोजेक्टर के प्रकार क्या क्या हैं। तो सीआरटी प्रोजेक्टर, सीआरटी मतलब कैथोड रे ट्यूब प्रोजेक्टर, यह स्क्रीन पर प्रोजेक्ट करने के लिए लेंस और कैथोड रे ट्यूब का प्रयोग करता है, ठीक है। और L LCD projector, liquid crystal display projector, यह स्क्रीन पर प्रोजेक्ट करने के लिए लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले का प्रयोग करता है, ठीक है। उसके बाद आता है डीएलपी प्रोजेक्टर, मतलब कि digital light processing projector. DLP का फुल फॉर्म क्या है, digital light processing, digital light processing projector. यह प्रोजेक्शन के लिए माइक्रो मिरर का क्या करता है, प्रयोग करता है। किसका प्रयोग करता है, माइक्रो मिरर।
माइक्रो मिरर का क्या करता है, प्रयोग करता है इसके लिए। और ये क्या करता है, एलईडी का करता है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले का, और CRT projector cathode ray tube का प्रयोग करता है, ठीक है। तो इसका याद करना है डीएलपी मतलब कि digital light processing, digitally light processing projector, यह प्रोजेक्शन के लिए माइक्रो मिरर का प्रयोग करता है, माइक्रो मिरर का प्रयोग करता है, ठीक है। अब इसमें क्या है इंपॉर्टेंट फैक्ट, क्या क्या है इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो ऑप्टिकल माउस का आविष्कार किसने, माइक्रोसॉफ्ट ने 1999 में किया था ऑप्टिकल माउस। और माउस का किसने किया था वो बताना है, ठीक है, आपको बताना है इसमें। तो ऑप्टिकल माउस का आविष्कार किसने किया था, माइक्रोसॉफ्ट ने 1999 में किया था। मॉनिटर पर क्षैतिज मतलब कि हॉरिजॉन्टल और ऊर्ध्वाधर वर्टिकल पिक्सल के गुणनफल को स्क्रीन रिजोल्यूशन कहते हैं। दो पिक्सल के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, डॉट पिच कहते हैं। डिस्प्ले की इकाई डॉट पर इंच होता है, ठीक है, डॉट पर इंच होता है। यूएसबी पोर्ट के माध्यम से इनपुट और आउटपुट डिवाइसों को जोड़ा जा सकता है, ठीक है। कंप्यूटर के स्क्रीन पर प्रदर्शित डिजिटल डेटा को एक सॉफ्ट कॉपी कहते हैं और कागज पर प्राप्त जानकारी को हार्ड कॉपी हार्ड कॉपी कहते हैं। सबसे उत्तम क्वालिटी का प्रिंट प्लॉटर से माध्यम से प्राप्त होता है, ठीक है। सबसे उच्चतम क्वालिटी का प्रिंट प्लॉटर के माध्यम से हमको मिलता है, ठीक है। सभी इनपुट और आउटपुट डिवाइस पेरिफेरल होते हैं। क्या होते हैं, पेरिफेरल होते हैं। मल्टीफंक्शनल डिवाइस के डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जो एक से अधिक कार्य एक साथ कर सकती हैं। मल्टीफंक्शनल डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जो एक से अधिक कार्य एक साथ कर सकते हैं। मल्टीफंक्शनल डिवाइस प्रिंटिंग, स्कैनिंग और फोटोकॉपी तीनों काम एक साथ कर सकते हैं, ठीक है। जो क्या कर सकते हैं, एक से अधिक कार्य एक साथ कर सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, मल्टीफंक्शन डिवाइस में वो प्रिंटिंग भी कर सकता है, स्कैनिंग भी कर सकता है और फोटोकॉपी तीनों एक साथ कर सकता है। कंप्यूटर में दर्ज अपरिष्कृत जानकारी, जो अपरिष्कृत जानकारी रहता है उसी को क्या बोलते हैं, डाटा बोलते हैं। और जो परिष्कृत हो जाता है तो सूचना। और कैप्स लॉक, नम लॉक और स्क्रॉल लॉक, यह तीनों क्या है, कंप्यूटर कीबोर्ड की टॉगल कुंजी है, ठीक है। और डुप्लेक्सर, डुप्लेक्सर एक ऐसा डिवाइस है जो कागज के दोनों तरफ प्रिंट करती है। क्या, डुप्लेक्सर, ठीक है, डुप्लेक्सर, ठीक है, डुप्लेक्सर, डू मतलब कि दो, दो, ठीक है। डुप्लेक्सर एक ऐसा डिवाइस है जो कागज के दोनों तरफ प्रिंट करती है, ठीक है।